हेलो नमस्कार मेरे शेर शेरनी उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान क्या, ठान लिया तो ठान लिया। एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है संविधान के भाग, मतलब दोस्तों उसके अंदर कौन कौन से अनुच्छेद शामिल हैं, कौन कौन से दोस्तों भाग के अंदर क्या क्या लिखा हुआ है, ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक संविधान को समझने के लिए एक तरह से दोस्तों रीढ़ की हड्डी की तरह टॉपिक होता है, वो आज हम दोस्तों कवर करने वाले हैं। तो आइए, स्वागत है आप सभी का दोस्तों। शुरुआत करते हैं, सपने देखने वालों के लिए रातें छोटी पड़ जाती है, जबकि सपना पूरा करने वालों के लिए दिन छोटा पड़ जाता है। जो सपने दोस्तों आप देखते हो उन्हें खुली आंखों से देखिए और उन सपनों को पूरा करने के लिए अपनी तरफ से पूरी जी जान लगा दीजिए। अगर जुनून, हौसला, पागलपन आपके अंदर है तो कोई भी मंजिल आपसे दूर नहीं रह पाएगी, मंजिल आपको गले लगाएगी। आइए शुरुआत करें दोस्तों, संविधान के जो भाग है उन पर बातचीत करते हैं। हर भाग को ढंग से देखने वाले हैं, उसमें कौन कौन से अनुच्छेद हैं, कौन कौन सी दोस्तों बातें उसमें लिखी हुई हैं, इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, संविधान का जो भाग एक है जिसमें तो भारत के अंदर आपके कितने दोस्तों यूटी और कितने राज्य हैं, इसके ऊपर संविधान का भाग एक है और इसके अंदर आर्टिकल एक से चार जो है वो इसके अंदर लिखे हुए हैं। तो दोस्तों आपके सामने दो चार पांच दो बार दोस्तों वीडियो चलेगा तो यकीन मानिए दोस्तों आपको ये पक्का याद होने वाले हैं। संविधान का भाग एक, यूटी और दोस्तों आपके कितने राज्य हैं इसके बारे में है, भाग एक से चार दोस्तों इसके अंदर स्थित है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे, अट्ठाईस दोस्तों वर्तमान में आपके राज्य और आठ यूटी है वर्तमान में भारत के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। संविधान दोस्तों भाग दो जो है, अब दोस्तों इंसान दोस्तों नागरिक सबसे पहले क्या करेगा, नागरिक दोस्तों सबसे पहले आपके नागरिकता मांगेगा। तो छापना दोस्तों भाग जो, जो है इसमें दोस्तों नागरिकता के बारे में जिक्र किया गया है, सिटीजनशिप दोस्तों इसके अंदर है, आर्टिकल नंबर पांच से ग्यारह दोस्तों इसके अंदर है। अब दोस्तों वो नागरिक बन गया भारत का, तो सबसे पहले दोस्तों आपके नागरिक दोस्तों बनते हैं तो नागरिक के जो फंडामेंटल राइट होंगे, जो मौलिक अधिकार होंगे, वो उनकी डिमांड दोस्तों करने वाला। तो संविधान का दोस्तों भाग तीन आपके मौलिक अधिकार दोस्तों फंडामेंटल राइट का जिक्र करता है, जो कि आर्टिकल नंबर दोस्तों बारह से पैंतीस दोस्तों इसके बीच में आपके ये आर्टिकल है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे मूल संविधान में दोस्तों कितने मौलिक अधिकार थे, सात मौलिक अधिकार थे। वर्तमान में दोस्तों आपके छह ही मौलिक अधिकार हैं। संपत्ति का अधिकार दोस्तों अब मौलिक अधिकार नहीं रहा, जिसकी आगे हम चर्चा करने वाले हैं। संविधान दोस्तों अब जब दोस्तों नागरिक को मौलिक अधिकार मिल गए तो नागरिक ये सोचेगा कि राज्य उन्हें क्या देगा। तो दोस्तों संविधान का दोस्तों भाग जो चार है वो राज्य की दोस्तों नीति के निदेशक तत्व जो है डीपीएसपी के बारे में दोस्तों उल्लेख किया गया है, जो कि आयरलैंड से दोस्तों हमने लिए आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन के बीच दोस्तों डीपीएसपी का उल्लेख है।
अब दोस्तों राज्य ने दोस्तों डीपीएसपी दे दिए तो राज्य दोस्तों नागरिक से अपेक्षा करेगा कि नागरिक के दोस्तों क्या क्या कर्तव्य है, क्या क्या उसकी ड्यूटीज है। संविधान का दोस्तों भाग जो चार ए है वो मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है। ये दोस्तों आपके सरदार स्वर्ण सिंह समिति जो है उसकी सिफारिश पर इसको जोड़ा गया था। आज दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन था 1976 से संविधान का भाग चार ए जोड़ा गया। आर्टिकल दोस्तों आर्टिकल इक्यावन ए जोड़ा गया था। उस समय दोस्तों दस मौलिक अधिकारों को जोड़ा गया, दस, दस, दस दोस्तों मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। ग्यारहवां दोस्तों मौलिक कर्तव्य जो है वो ध्यान रखना छियासीवां संविधान संशोधन है सन 2002 के अंदर जोड़ा गया। अब दोस्तों मौलिक कर्तव्यों की बात हो चुकी है। अब दोस्तों बात करते हैं आपके संविधान का भाग पांच। सबसे बड़ा दोस्तों भाग आपके संविधान का यही है, संविधान का भाग पांच संघ सरकार दोस्तों आपके बात करता है, मतलब यूनियन गवर्नमेंट दोस्तों इसके अंदर है। बावन से एक सौ इक्यावन सौ अनुच्छेद जो है वो इस दोस्तों संविधान के भाग पांच के अंदर सबसे बड़ा दोस्तों भाग यही है संविधान का। इसके अंदर आपके दोस्तों संघ दोस्तों सरकार, संघ दोस्तों आपके छापना सो कौन कौन सी कार्यपालिका, इसके अलावा दोस्तों आपकी व्यवस्थापिका, संसद की बात करता है, न्यायपालिका, सुप्रीम कोर्ट की दोस्तों बात करता है, और साथ में दोस्तों आपके जो सीएजी है दोस्तों भारत के वर्तमान दोस्तों भारत का नियंत्रक और महालेखा दोस्तों परीक्षक जो है, इनके दो बारे में दोस्तों आपके अनुच्छेद जो है वो इस भाग के अंदर स्थित है। दोस्तों कार्यपालिका दोस्तों बावन से अठहत्तर, जिसमें दोस्तों आपके राष्ट्रपति हो गए और उपराष्ट्रपति हो गए, और ये दोस्तों इसके अंदर शामिल है। संसद दोस्तों पूछे आपसे पार्लियामेंट 79 से 122 दोस्तों आपके लोकसभा राज्यसभा दोस्तों इसके अंदर दी गई है। राष्ट्रपति की दोस्तों विधायी शक्ति आपके 123 दोस्तों अध्यादेश जारी करने की शक्ति है इसके अंदर। संघ की दोस्तों न्यायपालिका सुप्रीम कोर्ट 124 से 147 के बीच में और सीएजी दोस्तों आपके 148 से एक सौ इक्यावन के बीच में। तो संघ की दोस्तों बात पूछो आपसे, संघ कहां पर है? यूनियन दोस्तों आपके भाग पांच में बावन से एक सौ इक्यावन के बीच में यूनियन दोस्तों इसका जिक्र जो है किया गया है। इसके बाद दोस्तों किसका जिक्र होगा? राज्य का जिक्र होगा। दोस्तों आपके भाग दोस्तों छह जो है, भाग छह में राज्य सरकार का दोस्तों जिक्र आपके उसी प्रकार दोस्तों यहां पर राज्यपाल हो जाएगा, वहां राष्ट्रपति दोस्तों यहां पर राज्यपाल होगा, वहां संसद दोस्तों यहां पर विधानमंडल होगा। कहीं दोस्तों इसके दो सदन होंगे, कहीं पर उसका एक सदन होने वाला है। वहां दोस्तों सुप्रीम कोर्ट था तो यहां दोस्तों हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है वो यहां पर होने वाली है। वही दोस्तों लिखा हुआ है कि दोस्तों आपके कार्यपालिका 153 से 167 आपके जो कि दोस्तों राज्यपाल संबंधित हो गई। राज्य का विधानमंडल 168 से 2 दोस्तों 212 दोस्तों आपके जिसमें विधानसभा है दोस्तों, जिसमें विधान परिषद शामिल है। इसके अलावा राज्यपाल की दोस्तों विधायी शक्ति अध्यादेश जारी करने की शक्ति 213 के अंदर है। राज्यों के दोस्तों उच्च न्यायालय जो है वो 214 से 232 दोस्तों इसके बीच में, और अधीनस्थ दोस्तों न्यायालय जो है वो 233 से 237 के बीच में। तो भाग पांच दोस्तों आपके भाग पांच जो है वो दोस्तों आपके आर्टिकल नंबर बावन से एक सौ इक्यावन के बीच में, जिसमें संघ की बात होती है। भाग छह दोस्तों आपके ये दोस्तों आपके आर्टिकल नंबर एक सौ बावन से दोस्तों किसके बीच में 237 के बीच में भाग आपका छह हो गया। इसके बाद दोस्तों जो भाग सात था ना उसको हटा दिया गया है, उसे दोस्तों निरसित कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों आर्टिकल नंबर टू थ्री एट दोस्तों आर्टिकल जो है वो इसमें शामिल था, पर अब संविधान में दोस्तों ये शामिल नहीं है। इसके बाद दोस्तों भाग जो आठ था, देखो केंद्र की दोस्तों बात हो गई है, अब राज्यों की बात हो चुकी है, अब दोस्तों क्या बच गया, मैंने शुरुआत दोस्तों भाग एक में लिखा हुआ था ना कि भारत में राज्य होंगे और यूटी होंगे, तो राज्यों की बात हो चुकी है, भारत की बात हो चुकी है। अब दोस्तों किसका नंबर आएगा, यूटी का नंबर आएगा। तो भाग दोस्तों जो आठ है इसमें संघ राज्य क्षेत्र यूनियन टेरिटरी की दोस्तों बात की गई, जिसमें आर्टिकल नंबर 239 से 242 दोस्तों अनुच्छेद है भाग आठ के अंदर। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, देखो सर, भारत सरकार दोस्तों आ चुकी है, इसके अलावा राज्य आ चुके हैं दोस्तों, यूटी आ चुकी है। अब दोस्तों क्या बच गए आपके लोकल गवर्नेंस दोस्तों। तो भाग दोस्तों नौ जो है, भाग नौ पंचायत दोस्तों इसका जिक्र होता है, जो दोस्तों ग्रामीण दोस्तों आपके रूरल दोस्तों लोकल गवर्नेंस है, पंचायत की बात होती है। ये दोस्तों भारत के संविधान में दोस्तों तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया था। आर्टिकल नंबर 243 से 243 ओ तक दोस्तों ये शामिल है, आपको ध्यान रखना है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे से इसको जोड़ा गया। भाग दोस्तों अब जब दोस्तों लोकल गवर्नेंस में भी कौन सा हो गया, एक दोस्तों रूरल हो गया जिसकी बात हो चुकी है, इसके बाद दोस्तों कौन सा आएगा, अर्बन आएगा। तो दोस्तों भाग दोस्तों नौ ए जो है इसमें दोस्तों नगर पालिका दोस्तों अर्बन दोस्तों लोकल बॉडीज की बात होती है। और ध्यान रखना दोस्तों वहां दोस्तों आपके 243 ओ तक था, आगे दोस्तों 243 पी से लेकर के 243 जेड जी तक दोस्तों आपके नगर पालिका की बात की गई है। और दोस्तों भाग ये दोस्तों चौहत्तरवां संविधान संशोधन हो गया। इसके बाद दोस्तों भाग नौ भी आता है जो सहकारी दोस्तों समिति की बात करता है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज की बात करता है। ये दोस्तों आपके 97 संविधान संशोधन है और इसके अंदर दोस्तों आपके आर्टिकल है दो सौ तैंतालीस जेड एस से दो सौ तैंतालीस जेड टी तक दोस्तों आपके आर्टिकल शामिल है। तो भाग नौ ए, भाग दोस्तों नौ आपके किसकी बात करता है, पंचायत की बात करता है। भाग दोस्तों नौ ए आपके नगर पालिका की बात करता है। भाग दोस्तों नौ बी आपके धनन आपके सहकारी समिति की बात करता है। इसके बाद दोस्तों भाग दोस्तों दस आता है जो कि शेड्यूल और ट्राइबल दोस्तों एरिया जो है अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र की बात करता है। इसमें 244 आर्टिकल आता है। इसके अलावा 244 ए जो आर्टिकल है वो भाग दस के अंदर शामिल है। इसके बाद दोस्तों भाग ग्यारह आता है जिसमें संघ और राज्य के बीच जो संबंध है उनकी दोस्तों बात होती है, जिसमें आर्टिकल नंबर 245 से दो दोस्तों आपके होते हैं। संघ और राज्य के बीच जो संबंध है ना दोस्तों, एक तो विधायी संबंध होते हैं दोस्तों आपके, कौन से विधायी संबंध दोस्तों होते हैं, एक प्रशासनिक संबंध होते हैं और एक वित्तीय संबंध होते हैं। तो दोस्तों बात करूं आपसे, विधायी दोस्तों संबंध जो है वो आर्टिकल नंबर 245 से 245 के बीच है और जो प्रशासनिक जो संबंध है वो आपके आर्टिकल नंबर दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ के बीच में है। तो विधायी संबंध हो गया, प्रशासनिक संबंध हो गया। इसके बाद दोस्तों कौन सा आपके वित्तीय संबंध आएगा। तो देखिए दोस्तों आगे देखिएगा, भाग दोस्तों जो बारह है उसमें वित्त संपत्ति संविदा और बात दोस्तों इनके बारे में finance, property, contracts and litigation दोस्तों इनके बारे में जो जिक्र है वो भाग दोस्तों 12 के अंदर किया गया है, जो आर्टिकल 264 से 300 ए। अब याद करो दोस्तों मैंने आपसे कहा था भाग दोस्तों तीन जिसमें मौलिक अधिकारों की बात की गई थी, मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, मैंने आपसे कहा वर्तमान में छह मौलिक अधिकार हैं। अगर पूछे कौन सा हट गया दोस्तों, संपत्ति का अधिकार हट गया, कौन सा चौवालीसवां संविधान संशोधन है किसमें शामिल किया दोस्तों, उसको जो है भाग दोस्तों बारह के अंदर आपके शामिल किया गया है। ध्यान रखना संपत्ति का अधिकार, देखो ये तो हर किसी को पता है कि आर्टिकल नंबर 300 है, ये भी हर किसी को पता है कि दोस्तों चौवालीसवां संविधान संशोधन है, ये तो हर किसी को पता है, पर ध्यान रखना दोस्तों अगर पूछे कौन से भाग में आया दोस्तों, ये भाग बारह के अंदर आया, आपको ध्यान रखना है। संपत्ति का अधिकार आर्टिकल नंबर 300 है, आपको ध्यान रखना है। तो विधायी संबंध हो गए, प्रशासनिक संबंध हो गए दोस्तों, और इसके अलावा दोस्तों नोट करना आपके ये दोस्तों कौन से आपके वित्तीय संबंध दोस्तों आपके बीच में, इसी दोस्तों आपके इसी भाग में आपके वित्त आयोग दोस्तों आर्टिकल नंबर दोस्तों अस्सी के अंदर है शामिल किया गया है। आगे देखिए दोस्तों, इसके बाद दोस्तों आता है कि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम दोस्तों ये भाग नंबर तेरह हो गया, आर्टिकल नंबर 301 से 307 के बीच में हो गया। इसके बाद दोस्तों आता है भाग चौदह, संघ और राज्य के अधीन दोस्तों सेवाएं जो है यूपीएससी हो गया दोस्तों, आपके स्टेट पीसीएस हो गया, ये सारे दोस्तों किसके अंदर आते हैं आपके भाग नंबर चौदह, इंपॉर्टेंट दोस्तों आपके ध्यान रखना, भाग चौदह यूपीएससी स्टेट पीसीएस दोस्तों इसके अंदर आता है, आर्टिकल नंबर 308 से 323 के बीच में भाग चौदह का जिक्र जो है किया गया है। इसके बाद दोस्तों भाग चौदह ए, जब भी दोस्तों आपको लिखा हुआ मिल जाए ना, क्या दोस्तों लिखा हुआ मिल जाए या फिर इंग्लिश में ए मिल जाए, कैपिटल दोस्तों ए मिल जाए, समझ लेना वो दोस्तों आपके संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। तो, तो भाग दोस्तों चौदह ए जो है अधिकरण ट्रिब्यूनल जो है दोस्तों आपके इसके अंदर है, आर्टिकल नंबर 323 ए और तीन सौ तेईस बी जो है, ये दो दोस्तों आर्टिकल शामिल होते हैं, इसके अंदर आपको ध्यान रखना है। ट्रिब्यूनल दोस्तों भाग चौदह ए के अंदर है, 323 ए और 323 बी दो आर्टिकल इसमें शामिल है। इसके बाद दोस्तों भाग आता है आपके पंद्रह, दोस्तों निर्वाचन की जो बात है, इलेक्शन की दोस्तों बात जो है वो भाग दोस्तों पंद्रह के अंदर है आपके, मतलब दोस्तों आपके दोस्तों जो आपके दोस्तों आपके केंद्रीय दोस्तों निर्वाचन आयोग है और दोस्तों आपके वोट डालने की दोस्तों उम्र है, सारी दोस्तों किसके अंदर आपके भाग पंद्रह के अंदर आती है। आर्टिकल नंबर 324 से तीन सौ उनतीस जो है ये भाग पंद्रह आपका शामिल है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों भाग सोलह की बात आती है दोस्तों आपके कुछ वर्गों से संबंधित विशेष दोस्तों प्रावधान जो है, स्पेशल दोस्तों प्रोविजन जो है वो छापना दोस्तों आपके स्पेशल प्रोविजन है दोस्तों आपके रिलेटिंग टू सर्टेन क्लासेज 330 से तीन के दोस्तों ये शामिल है। दोस्तों आरक्षण जो है दोस्तों आपके एससी का आरक्षण है दोस्तों, एसटी का दोस्तों आरक्षण है लोकसभा के अंदर दोस्तों, विधानसभा के अंदर कुछ दोस्तों आपके आर्टिकल नंबर दोस्तों तीन सौ तीन सौ दोस्तों अड़तीस याद करो आपके नेशनल कमीशन फॉर दोस्तों शेड्यूल आपके कास्ट है तीन सौ अड़तीस ए दोस्तों national commission for schedule tribe, ये सब दोस्तों किसके अंदर शामिल है आपके, ये सब दोस्तों आपके भाग नंबर 16 के अंदर शामिल है। कुछ वर्गों से संबंधित विशेष प्रावधान है 330 से 342 के जो है ये आपके इसमें शामिल है। इसके बाद दोस्तों देखिएगा आपके भाग दोस्तों आपके हो गया कौन सा, आपके भाग 17 हो गया। राजभाषा ऑफिशियल दोस्तों लैंग्वेज है 343 से 351 दोस्तों नोट करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके राजभाषा दोस्तों इसका उल्लेख कहां पर आपके 343 से 3 दोस्तों 51 के बीच में आपके इसका उल्लेख है। आपके संघ की भाषा दोस्तों ये है, प्रादेशिक भाषाएं शामिल है, सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालय इनकी भाषाएं क्या होंगी, ये सारी दोस्तों बातें इसके अंदर लिखी हैं। भाग दोस्तों 18, अगर दोस्तों बात करूं आपसे भाग दोस्तों 18 जो है आपात उपबंध दोस्तों छापना आपके भाग 18 के अंदर है। आर्टिकल नंबर तीन सौ बावन से 360 दोस्तों आपके भाग 18 है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इमरजेंसी दोस्तों तीन प्रकार की है, राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन दोस्तों, राष्ट्रपति शासन आपके तीन सौ छप्पन है और वित्तीय दोस्तों आपके आपातकाल जो है 360 आपको ध्यान रखना है। भाग दोस्तों आपसे पूछे 19 दोस्तों प्रकीर्णन दोस्तों आपके भाग 19 के अंदर है, तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ के बीच में आपके इसका उल्लेख है। भाग 20 बड़ा दोस्तों इंपॉर्टेंट है, संविधान में संशोधन जो है ये दोस्तों भाग 20 के अंदर उल्लेख है। 368 दोस्तों आर्टिकल जो है तीन सौ अड़सठ आर्टिकल आपके अमेंडमेंट इन कॉन्स्टिट्यूशन आपके ध्यान रखिएगा, भाग आपके 20 हो गया। भाग दोस्तों 21 की बात करूं आपसे, अस्थायी संक्रमणशील और विशेष उपबंध दोस्तों इसके अंदर है, जो कि दोस्तों आर्टिकल नंबर 369 से तीन सौ बावन इसी दोस्तों आर्टिकल में दोस्तों 370 दोस्तों इसी आर्टिकल में शामिल था, जो कि संक्रमणशील दोस्तों अस्थायी है और विशेष उपबंध आपके शामिल है तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे के बीच में। इसके बाद दोस्तों भाग नंबर 22 आता है, संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन दोस्तों ये आपके तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पिचानवे के बीच है। ये सारे दोस्तों भाग आपके सामने थे। भाग दोस्तों एक से लेकर के 22 तक की जो सारी कहानी दोस्तों मैंने आपको बताने की कोशिश की है, इसको दो तीन बार दोस्तों आप देखोगे ना, यकीन मानना आपको दोस्तों याद होने वाला है। तो आइए चलिए phool patti wali class की तरफ।
हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। में शेर से इंडिया उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। लग चुकी है तलम मंजिल की, अब खुद को आग में झोंकना होगा। ये ठोकरें कहती है मारा जाएगा, हौसला कहता है देख लेंगे। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। सबसे पहले तो आप सभी को रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और 22 जनवरी 2024 की तारीख आपको याद होगी जब श्री राम लला प्राण प्रतिष्ठा समारोह हुआ था। भगवान श्री राम अयोध्या के अंदर जो मंदिर है वहां विराजमान हुए थे और उसके बाद में पहली बार जो है वो रामनवमी आ रही है। तो रामनवमी है, अगली जब रामनवमी आए तब तक आपके जो सपने हैं वो पूरे हो जाएं, यही मनोकामना मेरी रहेगी आपके साथ में। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। आइए शुरुआत करते हैं। और आपकी जो डिमांड थी वो डिमांड मैंने मान ली है, चिंता मत कीजिएगा, आपकी डिमांड के अनुरूप काम होने वाला है। 21 तारीख और 22 तारीख नोट करना अपनी कॉपी के अंदर, एक धमाका इस क्लास के अंदर होने वाला है, ठीक है। बिल्कुल मेरे साथ में विकास, अंकुश, अवनीश, राकेश, शालिनी, निशी, धर्मपाल, स्मिता, लक्ष्मी, राजेंद्र, अमित, दीपक, अविनाश, सीती, सीता, सभी का स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं क्लास की। देखिएगा 17 अप्रैल 2024 दैनिक समसामयिकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं को नेस्तनाबूद करने के लिए अति महत्वपूर्ण आज हमारा टॉपिक होने वाला है अवार्ड्स 2024 है। मतलब 2024 के जितने महत्वपूर्ण अवार्ड्स हैं वो मैं कराने वाला हूं आपको, ठीक है। देखिए आज की महत्वपूर्ण सुर्खियां, और तुम तो मेरे मांझी और तो तोड़ोगे नहीं, छोड़ने वाले तुम हो भी नहीं। देखना, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली हिशियन लुंग दो दशक बाद में देंगे इस्तीफा। आईएमएफ के प्रबंध निदेशक एमडी पद पर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा प्रारंभ करेंगे अपना दूसरा कार्यकाल। फ्रांस के पेरिस में हुआ सूडान पर अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी सम्मेलन। दिल्ली हवाई अड्डा दुनिया का सबसे व्यस्ततम एयरपोर्ट की सूची में हुआ शामिल। डोनाल्ड ट्रंप आपराधिक मुकदमे का सामना करने वाले बने पहले पूर्व अमेरिकन राष्ट्रपति। ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2000 के बाद से भारत में 2.33 मिलियन हेक्टेयर वृक्ष क्षेत्र का हुआ विनाश। केंद्र सरकार ने बागवानी किसानों को सब्सिडी देने के लिए नया डिजिटल प्लेटफॉर्म सीडीपी सुरक्षा किया तैयार। एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में जोनाथन क्रिस्टी ने जीता पुरुष एकल का खिताब। हिटमैन रोहित शर्मा बने 500 टी ट्वेंटी छक्के लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर। विजडन ने इंग्लैंड की नेट साइबर ब्रंट को दुनिया की अग्रणी महिला क्रिकेटर किया नामित। बांग्लादेश के ढाका में टैगोर और विक्टोरिया ओकम्पो का हुआ आयोजन। आज का मोटिवेशन कोड जो आपको ऊर्जावान बनाएगा, चेहरे पर मुस्कान लेकर आएगा और मां तेरे पसीने की हर बूंद को मस्त चमकाऊंगा, सपने बड़े देखना मां, तो शेर शेरनी दिखलाएगा। सुनिएगा, तू हंस तू मुस्कुरा तू रोना कम कर दे, क्या तू हंस तू मुस्कुरा, तू हंस तू मुस्कुरा तू रोना बंद कर दे, और तू जिंदा है और जिंदगी की नाक में दम कर दे। जब जिंदगी आपसे कहती है ना, इस बात को आप नोट कर लेना कि जब जिंदगी कहती है आपसे कि तू कुछ नहीं कर पाएगा, वही सबसे अच्छा समय है कुछ करके दिखलाने का। और अपना टाइम आएगा रसगुल्ला, और सो नहीं भी आया तो छोड़ो ना यार, अपना टाइम आएगा, नहीं भी आया तो छोड़ो, घसीट कर वापस लाएंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने जो आ रहा है, हाल ही में दो दशक बाद में प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने की घोषणा करने वाले ली हिशियन ल्यूंग जो है, इनका संबंध पूछूं आपसे, इनको दोस्तों ली लुंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ली लुंग कहते हैं इनको, पर उनका नाम, पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम है ली हिशियन युंग, है ना। इसका पूरा नाम तो आपके ली हिशियन लुंग है, पर इनको ली लुंग के नाम से फेमस है ये। तो अभी दोस्तों हाल ही में जो ली लुंग साहब है उन्होंने इस्तीफा दे दिया आपके, और लगभग दोस्तों 20 साल के आपके, लगभग दोस्तों आपके दो दशक आपके 20 साल जो है राज किए इन्होंने। अब इन्होंने खुद ने इस्तीफा दे दिया है। इनकी उम्र हो चुकी कितनी आपके 72 साल इनकी उम्र हो चुकी है। और सो इन्होंने कहा है कि मैं इस उम्र पे आ चुका हूं कि अब देश की कमान जो है वो जो यूथ है, हमारे जो युवा हैं, उनको संभालनी चाहिए दोस्तों। और 72 साल की उम्र में जो है इस्तीफा दे दिया है, 20 साल दोस्तों राज किए इन्होंने। और अब इनके स्थान पर जो हमारा जो सिंगापुर है वहां के नए पीएम कौन होने वाले हैं? लॉरेंस वोंग होने वाले, ठीक है। कहां से इस्तीफा दिया है? जो सिंगापुर, तो सिंगापुर जो है यहां से इस्तीफा दे दिया आपके लीलुंग साहब ने। और ये कहां है अभी हाल ही में कि सिंगापुर जो है, यहाँ सिंगापुर जो है आपके सो इसके जो नए पीएम कौन होंगे, इसका नया लीडर दोस्तों कौन होने वाला आपके, तो इन्होंने दोस्तों अपने स्थान पर जो है लॉरेंस वोंग, किसको अपने स्थान पर जो लॉरेंस वोंग है इसे नया पीएम बना दिया है, जो कि इससे पहले डिप्टी पीएम थे, इन्हें आपके लीडरशिप दे दी है। तो इन्होंने 72 साल की उम्र में इस्तीफा दे दिया है और बोला है कि भाई अब मैं बूढ़ा हो चुका हूं, मेरे स्थान पर कोई नया आना चाहिए। और आपके लॉरेंस वोंग साहब जो है इनको दोस्तों आपके हेड बना दिया, पार्टी के हेड। इन्होंने सारे पद से, कोई पार्टी का हेड का पद है, कोई एमएलए एमपी का पद है, कोई भी पोस्ट हो, वहां सबसे इस्तीफा दे दिया है। इनकी पार्टी का नाम पीपल्स एक्शन पार्टी, क्या नाम है इनकी पार्टी का नाम है पीपल्स एक्शन पार्टी। कौन सी है? पीपल्स एक्शन पार्टी इनका नाम है। और पार्टी के पद से भी इस्तीफा दे दिया है, सारे पद से रिजाइन कर चुके हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, देश कौन सा आपका, देश आपका सिंगापुर हो गया है। नोट कीजिए सिंगापुर देश जो है यहां दोस्तों ऐसा हुआ है, जो दोस्तों लीलुंग साहब थे ना दोस्तों, इनके पिताजी का नाम क्या था? इनके पिताजी का नाम था कुआन यू. और कुआन यू दोस्तों सिंगापुर को सिंगापुर बनाने वाले आपके प्रधानमंत्री कौन थे आपके, उनका नाम कुआन यू, ठीक है। ये किसके बेटे हैं दोस्तों, यह किसके बेटे थे आपके, वो थे किसके आपके, कुआन यू, किसके, कुआन यू के बेटे थे। और दोस्तों ये सिंगापुर के पहले प्रधानमंत्री क्या थे, सिंगापुर के पहले पीएम थे।
और मैंने फिर कहा दोस्तों जो आपके जो मॉडर्न सिंगापुर जो है, जो आधुनिक सिंगापुर है, इसके जनक पूछू कौन है आपके, वो भी कियान यू, ठीक है। तो मॉडर्न सिंगापुर जो है डेवलपमेंट की बात जहां पर है, उसके फादर कौन है अपना, वो भी कुआन यू थे, ये भी आपको नोट कर लेना है, ठीक है। तो हमारा आंसर ये हो गया दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सिंगापुर। अभी दोस्तों हाल ही में एक प्रधानमंत्री और अपॉइंट हुए हैं आपके कुवैत देश के अंदर अपॉइंट हुए हैं, जिनका नाम शेख अहमद आपके अल सबा है, वो और लिख लो, ठीक है। शेख अहमद अल सबा लिखना, शेख अहमद अल सबा जो है, शेख अहमद अल सबा पूछूं आपसे, ये कहाँ के, ये कुवैत जो है, कुवैत के क्या बने, कुवैत के आपके नए प्रधानमंत्री अपॉइंट हुए हैं। इनका नाम भी लगे हाथ आप अपनी कॉपी के अंदर जो है नोट कर लो, किसका, शेख अहमद अल सबा का, ठीक है। अगर दोस्तों आपको याद हो बताओ मुझे, पोलैंड पूछूं आपसे, पोलैंड के नए, पोलैंड दोस्तों पोलैंड के नए राष्ट्रपति कौन छापना बताओ कमेंट बॉक्स के अंदर। इसके अलावा जो आयरलैंड से पूछूं आपसे, आयरलैंड जो है यहां के दोस्तों नए प्रधानमंत्री कौन है, ये आपको छापना है। पोलैंड के नए राष्ट्रपति कौन है, इसके अलावा दोस्तों आयरलैंड जो है यहाँ के नए प्रधानमंत्री कौन है बताइए आपकी कमेंट बॉक्स में। अगर दोस्तों पूछूं आपसे इसके अलावा जो थाईलैंड है, इस थाईलैंड के कौन है छापना, थाईलैंड में कौन दोस्तों आपके। इसके अलावा बताइए आप जो है पोलैंड, आयरलैंड, थाईलैंड सो जो मालदीव है, इस मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन है। ये चार क्वेश्चन आपके सामने आ चुके हैं, ठीक है। ये भी दोस्तों अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट हुए हैं, ठीक है। याद करो मैं अगर पूछूं आपसे, हाँ कुवैत से बड़ा दोस्तों प्रधानमंत्री का नाम है ना, कुवैत से बड़ा जो है प्रधानमंत्री, कुवैत दोस्तों खुद, खुद आपके कुवैत जो है इत्तू सा है ना, कुवैत खुद इत्तू सा है और प्रधानमंत्री का नाम उससे बड़ा है भाई साहब, है ना। देखिएगा मैंने पूछा पोलैंड के दोस्तों नए प्रधानमंत्री कौन आपके, अरे याद करो तमस सुलियोक, कौन है, तमस सुलियोक साहब जो है ये पोलैंड के नए आपके राष्ट्रपति, इनका नाम छापना है। कैटलिन नोवक के बाद में इस्तीफा दिया है ना। आयरलैंड पूछूं आपसे, लियो बराडकर थे, उनके बाद में आपके सबसे युवा, याद करो सबसे युवा पीएम कौन बने आपके, वो बने साइमन हैरिस। कौन बनते हैं, साइमन हैरिस बनते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। थाईलैंड पूछूं आपसे छापना, थ्रेवा थाविसिन, कौन सा पूछे आपसे कौन आपके, थ्रेवा थाविसिन जो है ये अपॉइंट हुए, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मालदीव पूछूं दोस्तों आपसे, मालदीव छापना आपके, मालदीव जो है इनका नाम याद कीजिए, मालदीव कौन आपके, मोहम्मद मुइजू, कौन है, मोहम्मद मुइजू साहब जो है ये मालदीव के आपको छापना है, ठीक है। और पूछूं आपसे फ्रांस के, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री कौन है, ये लास्ट सवाल आपके सामने आ चुका है, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री कौन है, ठीक है। आगे देखिएगा, ये सब फोटो आपके सामने, ली लुंग की फोटो आपके सामने जो है दिखाई दे रही है ना। 2024 में किस मलयालम कवि को तैतीसवां सरस्वती सम्मान प्राप्त हुआ है अभी हाल ही में। अरे याद करो किसको मिला है? प्रभा वर्मा को मिला है। जो भी आपने पिछले छह माह में अवार्ड्स पढ़े हैं वो सारे मैं आपको इसी सवाल में, वो सारे मैं इसी क्लास में आपको रिवाइज कराने वाला हूं, ठीक है। तो प्रभा दोस्तों वर्मा जी को अवार्ड मिला है, कौन सा आपका ये वाला अवार्ड मिला है, छापना मलयालम कवि, ये भी आपको ध्यान रखना है ना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, अब अगर पूछूं दोस्तों आपसे अबेल पुरस्कार पूछे आपसे, एबेल पुरस्कार 24 से दोस्तों आपके कौन सम्मानित हुए छापना। अरे एबेल पुरस्कार पूछे आपसे 24 से छापना आपके कौन सम्मानित हुए अभी हाल ही में आपके। अरे याद करो मिशेल आपके कौन आपके मिशेल टेलग्रैंड जो है वो सम्मानित हुए हैं, इनका नाम भी आपको छापना है, ठीक है। मिशेल टेलग्रैंड जो है अभी हाल ही में जो एबेल पुरस्कार आपके उससे सम्मानित हुए हैं। हाँ दोस्तों लिखना आपके ग्रेबियल अटल, कौन आपके जो ग्रेबियल दोस्तों अटल आपके छापना, ग्रेबियल अटल पूछूं आपसे ये कहाँ के, फ्रांस के नए पीएम बने ग्रेबियल अटल, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ग्रेबियल अटल फ्रांस के नए पीएम बने अभी हाल ही में, ये आपको छापना है, ठीक है। हाँ मैं पूछूं आपसे, अरे पोलैंड, पोलैंड नहीं आपके हंगरी लिखना है इसको ना, पोलैंड मत लिखो इसको, हंगरी लिखो, ठीक है। हाँ हंगरी, सो हंगरी में ही तो थी आपके कैटलिन नोवोक, हंगरी में ही थी ना, तो हंगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है, पोलैंड की बात नहीं कर रहे। हंगरी में कौन आपके तमस सुलियोक हंगरी के अंदर है ना, पोलैंड की बात नहीं कर रहे, अब हंगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हंगरी तो वहीं पर तो आपके वो थी इससे पहले कैटलिन नोवोक थी, आपको याद होगा, उन्होंने इस्तीफा दिया था और उसके बाद में आपके जो है वो तमस सुलियोक साहब जो है अपॉइंट हुए, ठीक है, नोट कीजिए ना। तो हंगरी का तमस सुलियोक, ठीक है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, सॉरी भारत, सो भारत नहीं आपके, भारत नहीं आपके भूटान लिखना, भूटान का पूछूं आपसे, भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी प्रमुख कौन दोस्तों बने आपके। देखो नाम क्या है इसका, इसका नाम है the order of Druk Gyalpo इसका नाम है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे पहले विदेशी कौन बने आपके, हमारे जो प्रधानमंत्री जो मोदी जी आपके, वो पहले विदेशी अपॉइंट हुए, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे इससे पहले कहां का, इससे पहले दोस्तों ग्रीस का, इससे पहले किसका, पापुआ दोस्तों न्यूगिनी का आपके, इससे पहले छापना किसका, इससे पहले पूछूं आपसे अब फ्रांस का छापना, France, Papua New Guinea, Greece, Palau, Palau दोस्तों पलाऊ लिखिएगा आपके, यहाँ के भी हाईएस्ट अवार्ड किसको मिले हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी को मिले हैं सो। और जो हमारी जो राष्ट्रपति है बताओ इनको किस देश का हाईएस्ट अवार्ड येलो स्टार मिला, बताओ हमारी जो राष्ट्रपति हैं इनको किस देश का हाईएस्ट अवार्ड जो है येलो स्टार मिला है, ये आपको छापना है, ठीक है। बाकी Bhutan, Greece, Papua New Guinea, France, Palau, Fiji जो है ये आपके प्रधानमंत्री हैं। मैंने कहा आपसे किस देश के राष्ट्रपति को आपके आ, किस हमारे जो राष्ट्रपति है उनको किस देश का येलो स्टार प्राप्त हुआ है, सूरीनाम। कौन सा है, सूरीनाम जो है यहाँ का येलो स्टार प्राप्त हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। किसको मिला है, द्रौपदी मुर्मू जी को प्राप्त हुआ है ना। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एमडी पद पर पूछूं आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में कौन अपॉइंट हुए हैं सेकंड कार्यकाल के लिए, ठीक है। देखो पहली बात तो आईएमएफ, इसकी बात करूं मैं आपसे, इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, या फिर हिंदी में कहूं तो इसको अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष कह दीजिए दोस्तों, या फिर आपको इसको इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कह दीजिए। आईएमएफ हम जानते हैं ये हमारा संस्था है, ठीक है। याद करो दोस्तों आईएमएफ जो है, मैंने आपसे कहा था आपके आईएमएफ जो है इसकी स्थापना 1944 जो है, तो सम्मेलन जो हुआ था आपके ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो है, यहां पर दो संस्था की स्थापना होती सो, और उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम आपके ट्विन सिस्टर बोलते हैं। याद कीजिए उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम आपके ट्विन सिस्टर कहते हैं, आपके जुड़वा बहन कहते हैं, जिसमें आईएमएफ और कौन सी है, वर्ल्ड बैंक संस्था जो है, तो संस्था की स्थापना इसमें होती है, ठीक है। तो स्थापना के लिए सम्मेलन कौन सा है, ये वाला, ठीक है। और 1945 में आईएमएफ की दोस्तों स्थापना हो जाती है। और पूछूं आपसे इसका मुख्यालय कहां पर है, दोनों का ही मुख्यालय कहां पर है, यूएसए की जो राजधानी है वहां इसका मुख्यालय है, वाशिंगटन डीसी जो है यहां पर दोस्तों इसका मुख्यालय है, ठीक है। इसकी दोस्तों वर्तमान में पूछूं आपसे, इसकी वर्तमान में एमडी कौन है आपके, इसकी वर्तमान में एमडी जो है वो है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा जो है वो इसकी वर्तमान में एमडी है, ठीक है। तो वर्तमान में एमडी कौन सो, वर्तमान में एमडी आपके क्रिस्टलिना जॉर्जीवा है दोस्तों आपके, और ये कहाँ की, यह है बुल्गारिया जो है यहाँ की रहने वाली, ठीक है। तो बुल्गारिया की जो आपके जॉर्जीवा मैडम है आपके, वो इसकी हेड है। वर्तमान में भी दोस्तों एमडी यही है। इनका सेकंड कार्यकाल शुरू होने जाएगा आपके एक अक्टूबर चौबीस से छापना आपके, इनको दोस्तों अपॉइंट कर दिया गया है और इनका सेकंड कार्यकाल शुरू होगा कब से आपके, ये शुरू होने वाला है फर्स्ट अक्टूबर आपके 2024 से शुरू होने वाला है, ये भी आपको छापना है। और कार्यकाल कितने साल के लिए होता है, पांच साल के लिए होता है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो ये सेकंड बार चुनी जा चुनी सेकंड बार ये एमडी बन चुकी है और कार्यकाल शुरू होगा आपके, जो पहले वाला एंड होगा उसके बाद दूसरा शुरू होने वाला है और फर्स्ट अक्टूबर से शुरू होने वाला है, बुल्गारिया की रहने वाली है ये। और आंसर हमारा हो गया क्या, आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर है, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा हमारा ठीक आंसर है। जब भी दोस्तों आईएमएफ की बात दोस्तों आती है तो हमेशा एक बात आनी चाहिए आपके दिमाग के अंदर, सो आईएमएफ छापना सो इसके अंदर होता है क्या, इसके अंदर होता है आपके एसडीआर। क्या होता है, एसडीआर होता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स। क्या बोलते हैं इसको, इसे बोलते हैं हम लोग स्पेशल ड्राइंग राइट्स कहते हैं। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं इसको विशेष आहरण आपके अधिकार जो है हिंदी में कहते हैं, ठीक है। कुछ लोग बोलते हैं कि एसडीआर जो है वो आईएमएफ की मुद्रा है दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है ना। कभी मत कहना कि भाई एसडीआर जो है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है इसकी मुद्रा है, नहीं दोस्तों मुद्रा नहीं है आपके यहां दोस्तों एसडीआर चलता है आईएमएफ के अंदर, ठीक है। इसे बोलते हैं क्या, इसे बोलते हैं हम पेपर गोल्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? पेपर गोल्ड बोलते हैं दोस्तों। और इसके अंदर पांच मुद्रा शामिल है। क्या इसके अंदर पांच मुद्रा शामिल है आपके सो? एक है डॉलर, कौन सी है? डॉलर हो गया सो। इसके अलावा पाउंड हो गया है, इसके अलावा यूरो हो गया है, इसके अलावा कौन सा येन हो गया है, और अभी हाल ही में रेमेनबी जो है आपके वो शामिल हुई है, जो कि युवान के नाम से जानी जाती है, और एक इसकी आपके चीन जो है वहां की करेंसी, ठीक है। तो चीन की करेंसी आपके रेमेनबी युवान अभी हाल ही में नवीनतम इसमें शामिल हुई है। एसडीआर को पेपर गोल्ड बोलते हैं, बड़ा प्यारा सवाल है। इसकी फुल फॉर्म विशेष आहरण अधिकार, स्पेशल ड्राइंग राइट्स है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। आईएमएफ पूछूं आपसे, अगर तो पूछे आपसे यहां दोस्तों पूछूं से यहां पर सर्वाधिक कोटा पूछे किस देश का आपके, वो है यूएसए। किसका सर्वाधिक कोटा पूछूं आपसे, या दोस्तों आपके सर्वाधिक जो हिस्सेदारी पूछे किस देश की है, वो है यूएसए की, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे आईएमएफ के कुल देश कितने आपके, इसके कुल मेंबर देश जो हैं वो एक सौ नब्बे हैं, और नवीनतम देश कौन सा है, अंडोरा जो है आपके, ये नवीनतम देश है, ये भी आपको छापना है। क्या सो भारत शामिल आपके, भारत इसमें शामिल है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो ये सारी बातें आईएमएफ के बारे में आपको पता होनी चाहिए। आईएमएफ क्या होती है और उसका मुख्यालय कहां पर है, उसकी हेड कौन बनी है अभी हाल ही में, सेकंड कार्यकाल शुरू होगा इसका, एसडीआर क्या होता है, पांच मुद्राएं कौन कौन सी हैं, क्या दोस्तों भारत की मुद्रा शामिल है इसमें, नहीं है शामिल, ठीक है। कुल देश कितने शामिल है इसमें, नवीनतम देश कौन सा है और भारत इसका मेंबर है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी है। यहां दोस्तों ऑप्शन नंबर एक देखो आपके ए एम खानविलकर, आपको सो याद होगा, याद कीजिएगा आपके सो, अरे याद करो अजय राम, अजय मानिक राव खानविलकर पूछूं आपसे किसके दोस्तों हेड बने अभी हाल ही में ये आपके, ये भारत में जो लोकपाल संस्था है ना, इस लोकपाल संस्था के वर्तमान अध्यक्ष कौन आपके, वो हैं अजय मानिक राव, ये आपको छापना है, ठीक है। तो ए एम खानविलकर पूछूं आपसे लोकपाल संस्था के अध्यक्ष कौन है, वो ये हैं, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए होने वाला है, ठीक है। सो इसके अलावा देखिएगा हमारा आंसर हो गया है क्रिस्टीना जॉर्जिवा, फोटो में आपको यहां पर दिखाई दे रही है ना। इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स पूछूं आपसे, खिताब जीतने वाली कौन दोस्तों आपके, लिखना क्रिस्टीना पूछे आपसे कौन आपके, क्रिस्टलिना पूछूं आपसे कौन आपके, लिखना क्रिस्टीना पिस्कोवा जो है, क्रिस्टीना पिस्कोवा छापना आपके, ये जीत चुकी है अभी हाल ही में खिताब। और मैंने कहा था कहां की रहने वाली है ये, चेक रिपब्लिक की रहने वाली है, इनका नाम भी आपको छापना है, ठीक है। तो इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स पूछे आपसे कौन है, क्रिस्टीना पिस्कोवा जीत चुकी है, चेक रिपब्लिक की रहने वाली है। अगर दोस्तों आपसे यहां पर ये पूछ ले, हम यहाँ पर ये पूछ ले भाई साहब दोस्तों आपसे कि इससे पहले वाली पूछूं आपसे, इससे पहले वाली जो है वो कौन सी थी, इसका नाम छापना आपको, ठीक है। संगीत कलानिधि पुरस्कार चौबीस से पूछूं आपसे, सम्मानित दोस्तों करने वाला कौन आपके संगीत कलानिधि पुरस्कार छापना किसको मिला है? टी एस कृष्णा जी को मिला है संगीत कलानिधि पुरस्कार, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक। किसको मिला है? टी एस कृष्णा जी को मिला है, नोट करना, संगीत कलानिधि पुरस्कार। केपीपी नाम्बियार अवार्ड पूछो आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में किसको मिला है नाम्बियार अवार्ड? याद करो आपके एस सोमनाथ, किसको मिला है? एस सोमनाथ को अवार्ड प्राप्त हुआ है। और सर आपको याद होना चाहिए आपके एस सोमनाथ साहब जो है वो इसरो के क्या है, इसरो के वर्तमान चेयरमैन आपके सो इसरो के वर्तमान चेयरमैन चीफ है हमारे एस सोमनाथ। और इनकी बुक कौन सी है? शेर जिसने चांदनी पीली। क्या है? शेर जिसने चांदनी पीली जो है वो इनकी बुक का नाम है, ऑटोग्राफी का नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। शेर जिसने चांदनी पीली, ये बुक का नाम आपको नोट करना है। मैंने आपसे पूछा कि इससे पहले वाला जो मिस वर्ल्ड आपके आ, मिस यूनिवर्स पूछा मैंने आपसे, इससे पहले वाला मैंने कहा आ, मिस यूनिवर्स जो है, आ, मिस यूनिवर्स पूछूं आपसे कौन दोस्तों अपॉइंट होते हैं छापना। देखो मिस यूनिवर्स की बात करूं आपसे, हमारी यहां से दो आपके मिस यूनिवर्स बन चुकी है, ठीक है, तीन बन चुकी है ना। फर्स्ट कौन सी आपके सो, फर्स्ट थी हमारे यहां से कौन आपके, वो थी सुष्मिता सेन। कौन थी? सुष्मिता सेन थी हमारे यहां से। सेकंड पूछूं आपसे लारा दत्ता सेकंड थी हमारे यहां से। और थर्ड सो पूछूं आपसे, अभी दोस्तों कुछ दिनों पहले आपके अपॉइंट हुई है, उन थर्ड का नाम छापना है ना। तो मिस यूनिवर्स भारत से तीन बन चुकी हैं, पहले का नाम सुष्मिता सेन थी, सेकंड लारा दत्ता थी हमारे, और थर्ड दोस्तों अभी हाल ही में कौन अपॉइंट हुई है? हरनाज संधू। कौन हुई है? हरनाज संधू, ये चंडीगढ़ की रहने वाली है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में सूडान पर अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी सम्मेलन पूछूं आपसे, इसका दोस्तों आयोजन कहां पर हुआ है छापना। देखिए सो नाम क्या है इसका, इसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी सम्मेलन जो है ये अभी दोस्तों हाल ही में हुआ है, ठीक है। पहली बात दोस्तों पूछूं आपसे, पहली बात छापना, सम्मेलन जो है कहां दोस्तों हुआ आपके, यह सम्मेलन आपके फ्रांस का जो पेरिस है वहां पर हुआ है, ठीक है। हाँ, पहली मिस यूनिवर्स कौन बनती है भारत में से? सुष्मिता सेन बनती है 1994 के अंदर, ठीक है। मैंने कहा अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी सम्मेलन जो है कहां पर हुआ आपके, ये पेरिस के अंदर हुआ है। कहां? पेरिस के अंदर हुआ है। सो पेरिस में पूछूं कहां पर हुआ है, जो कि फ्रांस जो है यहां पर हुआ है, ठीक है। तो फ्रांस के पेरिस में यह सम्मेलन दोस्तों आयोजित हुआ है। यह सम्मेलन किसके लिए दोस्तों हुआ है? यह सम्मेलन सूडान के लिए हुआ। किसके लिए? यह सम्मेलन जो है किसके लिए हुआ है? वो सूडान दो देश है आपके, सूडान में, सूडान में गृह युद्ध चल रहा है ना, सूडान में आपके सिविल वॉर चल रहा है, ठीक है। सूडान में सिविल वॉर चल रहा है, सो इसको समाप्त करने के लिए क्या है, इसको समाप्त करने के लिए या फिर बोलूं आपके यहाँ शांति दोस्तों स्थापित करने के लिए जो है अभी हाल ही में पेरिस के, फ्रांस के पेरिस के अंदर जो है एक सम्मेलन दोस्तों आयोजित होता है, एक कॉन्फ्रेंस आयोजित होता है आपके। और ये छापना आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर एक पेरिस जो है करेक्ट दोस्तों आंसर हो गया है। तो सूडान में जो सिविल वॉर चल रहा है आपके, सिविल वॉर का मतलब एक देश के अंदर जब आपके कोई दो गुट आपस में लड़ रहे हो दोस्तों आपके, बड़े स्तर पर वो आंदोलन हो रहा हो, सरकार के खिलाफ आंदोलन हो रहा हो, तो उसे बोलते हैं हम लोग सिविल वॉर कहते हैं, या फिर उसको हम हिंदी में कहते हैं गृह युद्ध कहते हैं। देश के अंदर युद्ध चल रहा हो तो गृह युद्ध होता है, ठीक है। सूडान में वो काम चल रहा है सो आज से नहीं बहुत सालों से चल रहा है सो आपके एक बार जब सिविल वॉर हुआ यहाँ पर तो एक देश इससे अलग दोस्तों हो गया आपके, और उस देश का नाम क्या है सो सूडान से एक देश अलग होता है, उसका नाम क्या है, साउथ सूडान उसका नाम था। क्या नाम था? साउथ सूडान उसका नाम था उसका। अगर आपको याद हो तो याद कीजिएगा, यूएनओ का नवीनतम 193 मेंबर कौन सा आपके, वो साउथ सूडान है आपके। और इसकी राजधानी क्या है सो जुबा इसकी राजधानी है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जुबा केसरी राजधानी है इसकी, नोट कीजिएगा ना। और यहां पूछूं आपसे सूडान छापना तो सूडान पूछे आपसे, अरे याद करो सूडान जो है मैंने कहा आपसे इसकी राजधानी क्या है, खार्तूम जो है, खार्तूम दोस्तों इसकी राजधानी है। और सो ये वही स्थान है, क्या है, खार्तूम दोस्तों वही स्थान है जहां पर व्हाइट नील और ब्लू नील जो है आपस में मिलती है, ठीक है। देखो सो यहां पूछूं आपसे, यहां दोस्तों एक झील आपके अफ्रीका महाद्वीप के अंदर, उस झील का नाम क्या है, उस झील का नाम है विक्टोरिया झील। आपने इसके बारे में पढ़ा दोस्तों होगा, अफ्रीका महाद्वीप जो है वहां की सबसे बड़ी झील कौन सी है आपके, अफ्रीका महाद्वीप की आपके बिगेस्ट झील कौन सी है, विक्टोरिया लेक आपके। और सो इसके बीचों बीच क्या है सो इसके सो बीचों बीच में से आपके इक्वेटर जो होता है, जो भूमध्य रेखा होता है वो गुजरता है। आपने ये सवाल खूब पढ़ा होगा, ठीक है। यहां दोस्तों यहां से आपके एक आपके सो नदी स्टार्ट होती है आपके सो, उसका नाम क्या है सो, इसका नाम है आपके व्हाइट नील। क्या नाम है इसका, इसका सो नाम व्हाइट दोस्तों नील आपके। और यहाँ दोस्तों यहाँ से आपकी एक नदी आती है आपके सो, यहाँ पर टाना झील है, कौन सी सो, टाना झील यहाँ पर है, जो कि कहाँ पर, जो इथोपिया देश हमारा सो वहां पर सो टाना झील आपके। यहाँ से एक नदी आ रही है उसका नाम क्या है, इसका दोस्तों नाम है आपके ब्लू नील। क्या नाम है इसका, ब्लू दोस्तों नील नाम है इसका। और जहां दोस्तों जहां पर आपके सो दोनों नदी मिलती हैं आपके सो, इस स्थान को बोलते हैं क्या, इसे बोलते हैं हम लोग खारतूम। क्या बोलते हैं सो, खारतूम कहते हैं, जो कि सूडान देश जो है इसकी राजधानी आपको छापना है खारतूम दोस्तों। और इसके बाद में क्या होता है, इसके दोस्तों बाद में आपके यह कौन सी नदी बनती है आपके सो, नील नदी बनती है। क्या है, इसके बाद में दोस्तों आपके नील नदी बनती है, ये आपको छापना है, ठीक है, जो कि वर्ल्ड की सबसे लंबी नदी है नील नदी, ये आपको नोट कर। कभी पूछ ले आपसे कि व्हाइट नील कहां से निकलती है, ब्लू नील कहां से निकलती है, सवाल आ सकता है एग्जाम के अंदर ना, कहां पर दोस्तों मिलती है आपस में, उसके बाद तो नील नदी बनती है आपके। और नील नदी की बात करूं तो आपके यहाँ दोस्तों नील नदी के ऊपर छापना, यहाँ दोस्तों आपके कौन सा बांध है, आसवान बांध। कौन सा है, आसवान बांध जो है वो सो यहाँ पर छापना सो आसवान बांध सो। और यही देश कौन सा आपके, यही देश दोस्तों आपके इजिप्ट देश जो है, मिस्र देश है, जिसको दोस्तों हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं नील नदी का वरदान। क्या बोलते हैं साथियों, नील नदी का वरदान बोलते हैं। ये भी आपको छापना है। और उसके बाद दोस्तों ये नदी जो है आपके यहाँ दोस्तों भूमध्य सागर जो है यहाँ गिर जाती है, ठीक है। ये पूरा दोस्तों इसके अलावा दोस्तों नासिर डैम है ना छापना सो, जो नासिर सो डैम आपके नासिर बांध जो है वो भी यहीं पर, ठीक है। तो नासिर बांध पूछे आपसे, आसवान बांध पूछूं आपसे, ये दोनों यहीं पर है छापना, महत्वपूर्ण सवाल आपके लिए बन सकता है, ठीक है। ये नील नदी के बारे में आपके सामने सूचना है। तो मैं कह रहा था आपसे जो खार्तूम जो स्थान है वो सूडान की जो राजधानी है वो खार्तूम है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में यहाँ पर गृह आपके सिविल वॉर चल रहा है और उसको रोकने के लिए सम्मेलन कहां पर हुआ है, पेरिस के अंदर। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है, यहां सम्मेलन आपका आयोजित हुआ है, ठीक है। और ये अगर सवाल पूछ ले आपसे तो भी आपको कर देना है, सवाल का मतलब क्या है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी दोस्तों पूछूं आपसे कुछ सम्मेलन याद करो, मैं अगर पूछूं आपसे बताओ मुझे, फर्स्ट बताना जी ट्वेंटी चौबीस जो है ये कहां दोस्तों आपके, इसका होस्ट कौन होगा, ये आपको छापना है, ठीक है। जी ट्वेंटी चौबीस का होस्ट कौन होगा, एस सी ओ पूछूं आपसे दो हज़ार तेईस दोस्तों इसका होस्ट कौन हुआ है, छापेगा। एस सी ओ तेईस का दोस्तों होस्ट कौन हुआ है। इसके अलावा इंटरपोल जो है सो इंटरपोल की नवीनतम जो बैठक है आपके इक्यानवे नंबर की आपके पूछूं आपसे, ये अभी दोस्तों हाल ही में कहां पर हुई है छापना, कहां पर अभी हाल ही में है इसका दोस्तों आयोजन हुआ है। जी ट्वेंटी चौबीस कहां हुआ है, एस सी ओ तेईस कहां हुआ था, इंटरपोल का बैठक इक्यानवे जो है वो कहां दोस्तों आयोजित हुआ आपके, देखो जी ट्वेंटी चौबीस कहां हुआ है, ब्राजील। कहां हुआ है, ब्राजील में हुआ है दोस्तों आपके। एस सी ओ तेईस कहां पर होगा, इंडिया में होगा। लिखना कॉप अट्ठाईस कहां पर हुआ है छापना, कॉप अट्ठाईस दोस्तों कहां पर हुआ है। इंटरपोल की दोस्तों बैठक जो है अभी हाल ही में सो इंटरपोल से बैठक जो है आपके अभी हाल ही में पूछूं आपसे कहां दोस्तों हुई आपके, ये अभी हाल ही में कहां पर, जो वियना स्थान है यहां पर हुई है। और कॉप अट्ठाईस कहां पर हुआ है, यूएई जो स्थान आपके संयुक्त अरब अमीरात जो है यहां कॉप अट्ठाईस का आयोजन किया गया, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों international humanitarian conference for Sudan आपके जो कहां पर हुई है, पेरिस के अंदर हुई है, 15 अप्रैल को इसका आयोजन हुआ है। अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार से अभी दोस्तों हाल ही में कौन सम्मानित हुए, देखो पहली बार किसको मिला, पहली बार आपके जी शंकर कुरूप, किसको मिला है, जी शंकर कुरूप भाई साहब जो है इनको सो पहली बार मिला था आपका मलयालम लैंग्वेज के लिए अवार्ड मिला, ठीक है। 11 लाख रुपए दोस्तों आपके। और बाघ देवी जो है माँ सरस्वती जो है उनकी प्रतिमा इसमें मिलती है, ठीक है। तो 11 लाख रुपए और बागदेवी की प्रतिमा इसके अंदर जो है वो उपलब्ध होती है, इसमें आपके इनाम के रूप में मिलती है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में किसको मिला? अभी हाल ही में जगत गुरु किसको मिला है? जगत गुरु राम भद्राचार्य जी को प्राप्त हुआ है दोस्तों यह अवार्ड आपको। और इसके अलावा छापना जो गुलजार जी जो है इनको प्राप्त हुआ है, इन दोनों को अभी हाल ही में यह अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। रोमन रोलैंड पुरस्कार पूछूं आपसे, पुस्तक पुरस्कार 24 जो है अभी दोस्तों हाल ही में किसको मिला है? अरे याद करो, रोमन रोलैंड पुरस्कार किसको मिला आपके? पंकज कुमार चटर्जी जो हैं इनको दोस्तों ये अवार्ड मिला है, यह भी आपको छापना है। किसको मिला है? पंकज कुमार को अवार्ड मिला है रोमन रोलैंड पुरस्कार, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिएगा, Dada Saheb Phalke international film festival award 24 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसको मिला दोस्तों? देखो एक तो अवार्ड कौन सा है, एक तो अवार्ड है दादा साहब फाल्के, ये आगे भी आएगा, ठीक है। एक तो अवार्ड कौन सा है दादा साहब फाल्के दोस्तों आपके, ये आपके अचीवमेंट अवार्ड जो है वो है, ठीक है। उसकी बात करूं किसको मिला सो, यह अवार्ड किसको मिला छापना सो, यह अवार्ड तो किसको आपके वहीदा रहमान किसको मिला है? अरे कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना, वो वाले अवार्ड की बात करूं तो वहीदा रहमान को मिला है, ठीक है। और सवाल पूछे आपसे सो, अभी हाल ही में दादा साहब साहब फाल्के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसको मिला है? शाहरुख खान। किसको मिला है? शाहरुख खान दोस्तों इसको अवार्ड मिला है, यह भी आपको छापना सो। और किसके लिए मिला है? जवान फिल्म के लिए मिला है, ठीक है। जवान फिल्म के लिए शाहरुख खान जो है उनको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है ना, शाहरुख खान को अवार्ड मिला है, जवान फिल्म के लिए प्राप्त हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, हाल ही में वर्ल्ड के सबसे व्यस्तम एयरपोर्ट की सूची में टॉप 10 में शामिल भारत का एकमात्र दोस्तों एयरपोर्ट कौन सा है, ठीक है। देखिए अभी दोस्तों हाल ही में आपके मैंने कहा आपसे वर्ल्ड के सबसे व्यस्तम एयरपोर्ट जो है, बिजिएस्ट एयरपोर्ट जो है आपके, इनकी दोस्तों अभी हाल ही में सूची जारी हुई है आपके सबसे व्यस्तम जो एयरपोर्ट है इनकी सूची जारी हो चुकी है आपके। और सो 2023 की बात करूं आपसे, इस सूची के अंदर आपके टॉप पर कौन दोस्तों आपके, इसमें टॉप पर आपके जो अटलांटा एयरपोर्ट है यूएसए वाला वो टॉप पर, ठीक है। तो नंबर फर्स्ट पे कौन आपके अटलांटा सो एयरपोर्ट जो है, जो कि कहां पर है, जो कि दोस्तों यूएसए के अंदर है, ये इसमें टॉप पर है, ठीक है। तो अटलांटा एयरपोर्ट यूएसए जो है टॉप पर इसमें। और सेकंड स्थान पूछूं आपसे दुबई दोस्तों एयरपोर्ट छापना, दुबई एयरपोर्ट सेकंड स्थान पे इस पे ये आपको छापना है। हमारी ओर से टॉप 10 में केवल दोस्तों एक शामिल है आपके, हमारी ओर से दसवां स्थान किसका हो गया सो, हमारी ओर से दसवां स्थान जो है वो इंदिरा गांधी, किसका, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है, इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसको हम दोस्तों क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं आईजीआई, क्या क्या बोलते हैं इसको, आईजीआई बोलते हैं छापना, जो कि दिल्ली के अंदर आपके ये भारत की ओर से शामिल दोस्तों एकमात्र है। बाकी वर्ल्ड में रैंक कौन सी इसकी, वर्ल्ड में रैंक इसकी दसवां है, ये भी आपको छापना है। यहाँ दोस्तों पिछले साल 2023 के अंदर यहाँ पर सेवन पॉइंट टू टू, सात पॉइंट बाईस आपके करोड़ से अधिक यात्री जो है उन्होंने एक साल में यात्रा की है, ठीक है। 2023 पूछूं आपसे, यहाँ पर सेवन पॉइंट टू टू आपके इतने दोस्तों करोड़ आपके यात्री जो हैं उन्होंने यात्रा की है इसके अंदर, और वर्ल्ड के टॉप टेन जो बिजिएस्ट एयरपोर्ट है उसमें इसका नाम है। ऑप्शन नंबर भी करेक्ट आंसर हो गया है। दसवें स्थान पर दिल्ली एयरपोर्ट है, बाकी पहले स्थान पर आपका अटलांटा एयरपोर्ट जो कि यूएसए के अंदर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर दोस्तों एयरपोर्ट की बात मैं कर ही रहा हूं यहां पर, तो आपको बताना है मुझे दोस्तों आपके, बताओ मोपा जो एयरपोर्ट है इसका दोस्तों नया नाम क्या हो चुका है छापना। मोपा एयरपोर्ट का नाम क्या हो चुका है। चंडीगढ़ जो एयरपोर्ट है इसका दोस्तों नया नाम क्या हो चुका है। इसके अलावा जो अयोध्या दोस्तों एयरपोर्ट है आपके, उसका नाम क्या हो चुका है, अयोध्या एयरपोर्ट जो है इसका दोस्तों नाम क्या हो चुका है छापना। मोपा एयरपोर्ट का नाम, चंडीगढ़ दोस्तों एयरपोर्ट का नाम, अयोध्या एयरपोर्ट का नाम क्या हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों कैंपगौड़ा जो एयरपोर्ट है वो कहां पर छापना, कैंपगौड़ा एयरपोर्ट कहां पर दोस्तों आपके। इसके अलावा वीर सावरकर एयरपोर्ट कौन सा है, वीर सावरकर जो एयरपोर्ट है वो कहां पर दोस्तों छापना आपके, वीर सावरकर एयरपोर्ट। इसके अलावा अगर पूछे आपसे, इसके अलावा छापना तो इसके अलावा अगर पूछूं आपसे लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट कौन सा है, लाल बहादुर शास्त्री से एयरपोर्ट जो है ये कहां पर छापना, लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट जो है वो कहां दोस्तों आपके। इसके अलावा चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट कौन सा है, चौधरी चरण सिंह जो एयरपोर्ट है वो कहां पर छापना, चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट जो है ये कहां पर है। गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट कौन सा है, गोपीनाथ बारदोलाई जो एयरपोर्ट है ये दोस्तों कहां पर छापना, गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट जो है ये कहां पर है, ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने, मैंने कहा मोपा एयरपोर्ट का नया नाम क्या हो चुका है छापना, सो इसका नाम हो चुका है मनोहर पर्रिकर एयरपोर्ट। कहां पर है, गोवा वाले बीच पर आपको छापना है। सो गोवा के अंदर एयरपोर्ट है, इसका नाम है मनोहर पर्रिकर एयरपोर्ट, पहले इसका नाम मोपा एयरपोर्ट था, ठीक है। चंडीगढ़ से एयरपोर्ट पूछूं आपसे, अरे वो मोहब्बत भी बड़ी कमाल की रही होगी जिसका रांझा भगत सिंह और जिसकी हीर आजादी रही होगी, शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट जो है चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम, एक ही तो नाम ठीक रखा इन्होंने और वो है शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट, चंडीगढ़ एयरपोर्ट, ठीक है। सो अयोध्या एयरपोर्ट का नाम क्या छापना, महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट कौन सा है, महर्षि वाल्मीकि जो एयरपोर्ट है वो आपके चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम हो गया, ठीक है। कैंप गोड़ा दोस्तों एयरपोर्ट पूछो किसका नाम क्या है, कैंप गोड़ा एयरपोर्ट छापना कहां पर, सो ये बंगलुरु के अंदर छापना, सो बंगलुरु के अंदर आपके। और यही पूछूं आपसे यही दोस्तों एक स्टैचू है जिसका नाम क्या है, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। क्या है, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी जो है वो आपके यहीं पर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वीर सावरकर एयरपोर्ट कहाँ दोस्तों आपके, ये अंडमान निकोबार का है। अंडमान निकोबार जो पोर्ट ब्लेयर है यहाँ पर जो एयरपोर्ट उसका नाम क्या है, वीर सावरकर एयरपोर्ट, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट पूछूं आपसे कहाँ है दोस्तों आपके, अरे लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट याद करो सो कहां पर है लाल बहादुर शास्त्री। एक तो है चौधरी चरण सिंह दोस्तों एयरपोर्ट है ना, लाल बहादुर शास्त्री कहां पर है, वाराणसी के अंदर एयरपोर्ट है, काशी के अंदर ये वाला एयरपोर्ट, ठीक है। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट पूछूं आपसे, लखनऊ दोस्तों नवाबों की नगरी जो है यहां पर चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट है, ठीक है। गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट पूछे कहां पर, इसके अलावा इसके अलावा छापना सुभाष चंद्र बोस पूछूं आपसे, सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट जो है ये कहां है दोस्तों छापना आपके। इसके अलावा भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट पूछे आपसे, भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट जो है ये कहां पर है। इसके अलावा छापना, इसके अलावा सरदार वल्लभ भाई पटेल एयरपोर्ट पूछे आपसे, सरदार सो वल्लभ भाई पटेल जो एयरपोर्ट है ये कहां पर है छापना। तो ये सारे क्वेश्चन आपके सामने आ चुके हैं। देखिएगा, पहला मैंने लिखा चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट कहां पर, सो लखनऊ के अंदर हो गया ना। गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट कहां पर है, ये गुवाहाटी के अंदर, असम के अंदर है ना, असम गुवाहाटी के अंदर गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट हो गया, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहां, तो आपके ये आपके पश्चिम बंगाल में कलकत्ता के अंदर आपके एयरपोर्ट कौन सा है, सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट हो गया, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट कहां पर सो, ये नागपुर में, कहां पर है, नागपुर महाराष्ट्र के अंदर जो है ये वाला एयरपोर्ट आपका हो गया, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे सरदार वल्लभ भाई पटेल एयरपोर्ट कहां से, यह है गुजरात, कहां पर है, गुजरात जो है यहां पर ये वाला एयरपोर्ट आपका हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन और देखते हैं। दिल्ली एयरपोर्ट की फोटो आपके सामने यहां पर। रोमन रोलेंट पुस्तक पुरस्कार पूछूं आपसे, ये सो अभी पढ़ा मैंने आपके पंकज कुमार जी को यह अवार्ड प्राप्त हुआ, अभी मैंने लिखाया था आपको ना। अवशिष्ट जल प्रबंधन के लिए जल योद्धा पुरस्कार पूछा आपसे 24 जो है दोस्तों आपके किसको मिला है, ये मिला है किसको, नोएडा अथॉरिटी को प्राप्त हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और सो यहां कौन सा एयरपोर्ट आपके सो, यहां आपके एयरपोर्ट का नाम क्या है, जेवर एयरपोर्ट, क्या नाम है, जेवर एयरपोर्ट यहां बन रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो पूछूं आपसे जल योद्धा पुरस्कार किसको मिला है छापना, वो अभी हाल ही में नोएडा प्राधिकरण को प्राप्त हुआ है, और मैंने आपसे कहा यहां पर जेवर एयरपोर्ट आपको नोट करना है, ठीक है। आगे देखिए, पांचवा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव पूछूं आपसे 24 में पहला पुरस्कार किसको प्राप्त हुआ, सो पांचवा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव जो है इसमें फर्स्ट अवार्ड जो है किसको प्राप्त हुआ दोस्तों बताओ, कमेंट बॉक्स में छापना आपके। फर्स्ट अवार्ड जो है यंग लीडर के रूप में सामने जो आए आपके, किसको अवार्ड प्राप्त हुआ वो आपको छापना है। पांचवा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के अंदर फर्स्ट अवार्ड किसको मिला है? अरे याद करो दोस्तों, सर्वाधिक एयरपोर्ट आपके कहां पर, यूपी के अंदर ही हो चुके हैं आपके। आपको बताना है मुझे फर्स्ट अवार्ड जो है ये किसको प्राप्त हुआ है, यतिन भास्कर दुग्गल लिखना, यतिन भास्कर जो है इनको दोस्तों ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। यतिन भास्कर जी को अवार्ड मिला है, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, हाल ही में आपराधिक मुकदमे का सामना करने वाले पहले पूर्व अमेरिकन राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? ये आपके सामने क्वेश्चन है। कुछ भी हो भाई साहब दोस्तों, एक राष्ट्रपति ऐसा है जो ट्रेंडिंग में रहता है भाई साहब, उसका नाम क्या है? उसका नाम है पेट्रोल पंप, मतलब डोनाल्ड ट्रंप जो है आपके सो जब से राष्ट्रपति बने दोस्तों अब तक राष्ट्रपति नहीं है, मतलब चुनाव दोस्तों वापस होने वाले हैं, ये भाई साहब ट्रेंडिंग में रहते हैं दोस्तों, कोई ना कोई काम करते रहते हैं, इसे ट्रेंडिंग में रहते हैं, ठीक है। देखिएगा नाम क्या, सो नाम इनका है डोनाल्ड ट्रंप। क्या ना सो इनका नाम है डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। यह है दोस्तों अमेरिका जो है, यूएसए जो है, इसके पूछूं आपसे, अमेरिका दोस्तों जो आपके देश है आपके, उसके ये 45 में कौन से 45 नंबर के राष्ट्रपति रह चुके हैं, ये तो आप जानते हो, ठीक है। ये पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं आपके। अभी तो वर्तमान सो इनकी पार्टी कौन सी है, इनकी पार्टी है रिपब्लिकन पार्टी जो है इनकी पार्टी, ठीक है। सो रिपब्लिकन पार्टी इनकी पार्टी का नाम है। और ये अमेरिका जो है वहां पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में आपके पैंतालीसवीं पैंतालीसवें राष्ट्रपति के रूप में आपके कार्य करते हैं। और एक बार कार्यकाल दोस्तों इनका रहा था, उसके बाद में इनके स्थान पर जो है आपके जो हमारे जो बाइडन साहब जो हैं वो आपके राष्ट्रपति बन गए, ठीक है। अब दोस्तों इनके ऊपर आपके केस चल रहा है आपके, और क्रिमिनल केस चल रहा है, ठीक है। तो इनके ऊपर आपके आपराधिक मुकदमा क्या है, आपराधिक मुकदमा स्टार्ट हो चुका है आपके, क्रिमिनल केस स्टार्ट हो चुका है। सो आपराधिक मुकदमा, आपराधिक मुकदमे का सामना करने वाले, क्या का सामना करने वाले ये क्या बन चुके हैं, पहले राष्ट्रपति बन चुके हैं, ठीक है। करने वाले ये अमेरिका के फर्स्ट आपके एक्स प्रेसिडेंट बन चुके हैं, ये भी आपको छापना है, ठीक है। किसका आपके क्रिमिनल केस का सामना करने वाले आपके, इनके ऊपर से दो केस चल रहे हैं। वैसे केस दोस्तों इनके ऊपर बहुत सारे चल रहे होंगे, पर दो केस में इनके ऊपर अभी हाल ही में जो है मुकदमा दोस्तों स्टार्ट हुआ है। एक केस दोस्तों आपके पॉप स्टार रह चुके हैं आपके, उनके साथ में सेक्सुअल रिलेशन बनाने के लिए और उसको छिपाने के लिए जो है एक अवार्ड, एक तो केस ये चल रहा है, ठीक है। एक केस कौन सा आपके सो, एक केस इनके ऊपर चल रहा है जो आपके, वो कौन सा, वो है आपके पॉप स्टार जो है आपके सो, एक पॉप स्टार है, इन पॉप स्टार के साथ में आपके इन्होंने सेक्सुअल संबंध स्थापित किए थे और उसको छिपाए रखा था इन्होंने, इसके लिए आपके मतलब चुनाव से पहले चल रहे थे ना, चुनाव से पहले चल रहे थे, छुपा के रखा, जानकारी नहीं दी है, उसका केस भी इनके ऊपर चल रहा है, ठीक है। सेकंड केस तो चल रहा है इनके ऊपर आपके, इन्होंने दोस्तों आपके, इन्होंने आपके एक पॉइंट थ्री जीरो लाख डॉलर जो है सो इतने का भुगतान जो है छिपाने का आरोप जो है वो भी इनके ऊपर है, ठीक है। एक केस इनके ऊपर कितना है आपके 1.30 लाख आपके इतने डॉलर का आपके जो भुगतान हुआ था आपके पेमेंट जो है इसको छिपाने का मतलब करप्शन का करप्शन का आरोप भी इनके ऊपर चल रहा है। अगर ये केस आपके प्रूफ होते हैं तो इनको 4 साल कितने की आपके, अगर ये इनकी सजा की बात करूं मैं आपसे तो इनमें आपके 4 साल जो है इसका पनिशमेंट भी इसके अंदर मिल सकता है, यह संभावना भी इसके अंदर है, ठीक है। 4 साल का पनिशमेंट इसमें मिल सकता है, संभावना इसके अंदर है। भाई साहब दोस्तों मतलब 1.30 लाख डॉलर के लिए राष्ट्रपति के ऊपर केस चल रहा है। यहां तो भाई साहब दोस्तों कई लोग तो ऐसे हैं जो पैसा लेके भाग गए, आई नहीं रहे दोस्तों वापस, उनके ऊपर कोई केस नहीं चल रहा है। यहां देखो 1.30 लाख डॉलर के सबके इसके लिए केस चल रहा है। पूर्व राष्ट्रपति को आपके संभावना है कि वहां पर उनको 4 साल की पनिशमेंट भी हो जाए, ठीक है, संभावना है। यहां तो भाई साहब दोस्तों इतने लाख में डकार नहीं ले इंसान ना, यहां पर इतने का केस चल रहा है। देवा रे देवा, कलयुग आ चुका है, घोर कलयुग है, ठीक है। Option number D Donald Trump तो ठीक आंसर है। अगर आपसे पूछूं दोस्तों आपसे कि जो महाभियोग जो होता है इसको हम इंपीचमेंट कहते हैं, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम आपके इंपीचमेंट कहते हैं। सो महाभियोग का सामना करने वाले अमेरिकन, फर्स्ट पूछूं आपसे, फर्स्ट अमेरिकन राष्ट्रपति कौन, बताओ। महाभियोग जो है इसका सामना करने वाले अमेरिका के फर्स्ट राष्ट्रपति कौन रह चुके हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। कुल दोस्तों 3 राष्ट्रपति अब तक जो है वो आपके जो महाभियोग जो होता है, मतलब कि राष्ट्रपति जी को पद से हटाने की जो प्रक्रिया होती है उसका सामना करने वाले आपके 3 राष्ट्रपति रह चुके हैं। सवाल मेरा ये आपसे कि फर्स्ट अमेरिकन राष्ट्रपति कौन है जिनको, जिनके ऊपर महाभियोग आपके इंपीचमेंट जो है, हाँ आपका दोस्तों इंटरेस्ट किसमें है, आपका इंटरेस्ट इसमें है गुरुजी ये पॉप स्टार क्या होता है। अरे दोस्तों आपके जो गाना वाना गाती हैं, आपके डांस वांस भी करती हैं, आपके स्टेज के ऊपर गाना भी गाती हैं, उनको बोलते हैं पॉप स्टार। तुम्हारे मतलब की चीज नहीं है, तुम पढ़ाई वढ़ाई करो रसगुल्ला, क्या पॉप स्टार में फंसे हुए हो, ठीक है। देखिए दोस्तों यहां पर मैंने कहा आपसे फर्स्ट अमेरिकन राष्ट्रपति की बात करूं आपसे, कौन रह चुके हैं आपके, कौन वोलिस। अरे देवा रे देवा, कौन वोलिस कहां दोस्तों अमेरिका में आएगा यार, एंड्रू जॉनसन। लिखना कौन आपके, वो कौन थे आपके, वो थे एंड्रू जॉनसन। कौन थे? एंड्रू जॉनसन। अब तक 3 ही है आपके ना, फर्स्ट हो गया है एंड्रू जॉनसन, सेकंड हो गया आपका बिल क्लिंटन, कौन आपके सो बिल क्लिंटन आपके, और थर्ड हमारे कौन थे, ट्रंप भाई साहब, ठीक है। तो इन तीन को, तीन के खिलाफ महाभियोग स्टार्ट हुआ, किसी के खिलाफ भी आपके महाभियोग पूरा नहीं हुआ, फिर भी एंड्रू जॉनसन पहले थे, बिल क्लिंटन सेकंड है आपके, और ट्रंप साहब आपके थर्ड थे। इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों महाभियोग की अगर बात आई है तो आप लिखिए दोस्तों, देखो राष्ट्रपति जो है आपके प्रेसिडेंट पूछूं आपसे, इसका चुनाव पूछे आपसे, इसका तो इलेक्शन पूछूं आपसे, इलेक्शन पहली बात तो इलेक्शन में भाग कौन लेता है, ठीक है, तो भाग लेने वाला होता है कौन सा, आपके निर्वाचक मंडल होता है, कौन सा, इलेक्टोरल होता है, निर्वाचक मंडल होता है, जो कि दोस्तों भारत के अंदर आर्टिकल नंबर 54 के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। मतलब इंडियन प्रेसिडेंट के चुनाव में कौन भाग लेगा ये हमारे आर्टिकल नंबर चौवन के अंदर लिखा हुआ है। अगर दोस्तों आपको याद हो तो याद कीजिएगा आपके कौन भाग लेगा, इलेक्टेड एमपी, कौन आपके इलेक्टेड एमपी दोस्तों और इलेक्टेड एमएलए जो है आपके वो इसमें भाग लेने वाले, ठीक है। इलेक्टेड एमपी, इलेक्टेड एमएलए भाग लेंगे। कौन भाग नहीं लेगा तो मनोनीत आपके मनोनीत सांसद भाग नहीं लेंगे, और जो एमएलसी जो होते हैं आपके, जो स्टेट में होते हैं, जो आपके हमारे विधानसभा के अंदर होते हैं आपके, वो भी भाग नहीं लेंगे, ठीक है। तो इलेक्टेड एमपी, इलेक्टेड एमएलए भाग लेंगे सो। और इसमें दिल्ली और पुदुचेरी जो आपके, दिल्ली पुदुचेरी पूछूं आपसे, यहाँ के जो इलेक्टेड एमएलए हैं वो भी भाग लेंगे। आपको बताना है कि यह बात इसके अंदर कौन से अमेंडमेंट से, कौन से संशोधन जोड़ी गई, आपको छापना है, ठीक है। तो भाग लेने वाले कौन, यहां पर भाग लेने वाले लिखे हुए हैं, ठीक है। सेकंड पूछूं दोस्तों आपसे कि जो राष्ट्रपति पद के लिए खड़ा हुआ है उसके लिए पूछा आपसे एज कितनी चाहिए, 35 वर्ष जो है उसके लिए मिनिमम एज चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा आपसे, निर्वाचन पूछूं आपसे, इसकी पद्धति क्या होगी दोस्तों आपके, कैसे चुनाव होने वाला छापना, ये बात आर्टिकल नंबर 55 में लिखी हुई है। और किससे होती है, एसटीवी से होती है, लिखना आपके एकल संक्रमणीय, क्या है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति जो है आपके, इससे चुनाव इसका होता है, ठीक है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम जो है इससे चुनाव इसका होता है। मतलब दोस्तों यहां पर एक व्यक्ति जो है वो केवल दोस्तों एक वोट नहीं डालता आपके, वो रैंक देता है कि भाई पहले स्थान पर मैं इसको चुनूंगा, सेकंड पर इसको चुनूंगा, थर्ड पर इसको चुनूंगा और फोर्थ पर इसको चुनने वाला हूं। तो रैंक देने वाला सिस्टम जो है वो यहां पर दोस्तों होता है। और सवाल मैंने पूछा आपसे यहां पर कि दिल्ली और पुदुचेरी के एमएलए शामिल होंगे, यह बात आपके यहां पर सत्तरवां जो संविधान संशोधन है इसके द्वारा जोड़ी गई, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो भाग कौन कौन लेंगे और इसके अलावा चुनाव कैसे दोस्तों होने वाला है, और इसके अलावा छापना आपके, ये हो गया चुनाव आपके सामने। और थर्ड पॉइंट लिखे दोस्तों आपके सामने कि इसको दोस्तों हटाना हो तो क्या होता है, तो होता है इंपीचमेंट। क्या होता है, महाभियोग होता है। सो इसको बोलते हैं हम लोग इंपीचमेंट, ठीक है। इंपीचमेंट वर्ड केवल किसके लिए, केवल और केवल आपके राष्ट्रपति को हटाने के लिए काम लेंगे, ठीक है। इंपीचमेंट केवल और केवल किसके लिए, राष्ट्रपति के लिए काम में लेंगे दोस्तों। और लिखना आर्टिकल कौन सा आपके, आर्टिकल नंबर 61 छापना। यहां पर सो महाभियोग जो है, देखो इसका कार्यकाल कितना होगा दोस्तों, इसका कार्यकाल पांच साल, कितना होगा, इसका कार्यकाल पांच साल होगा। और यह बात आर्टिकल नंबर छप्पन में लिख रही है, ठीक है। कार्यकाल इसका पांच साल होने वाला है, छप्पन में लिखी है। और जो प्रक्रिया जो यूज होगी वो कौन सी है, महाभियोग जो है इंपीचमेंट से होने वाली है। ये आपके भाग, ये आपके किसमें आपके, ये आपके आर्टिकल नंबर इकसठ में लिखी हुई है। और यह प्रक्रिया कहां पर होगी सो पार्लियामेंट के अंदर प्रक्रिया होने वाली है। और इसके अंदर छापना, इसके अंदर आपके निर्वाचित हो दोस्तों या मनोनीत हो दोनों मेंबर इसमें भाग लेने वाले सो। और लिखना आपके इसमें जो बहुमत चाहिए होता है वो आपके बहुमत कितना होता है लिखना आपके कुल मेंबर, कुल मेंबर का दो तिहाई बहुमत चाहिए होता है, जो कि भारत में किसी भी बहुमत में सर्वाधिक बहुमत यहीं पर होता है। कुल मेंबर का टू बाई थर्ड बहुमत यहाँ पर चाहिए होता है, ये आपको छापना है, ठीक है। तो कैसे चुनाव होता है, चुनाव कौन कौन भाग लेता है, कार्यकाल कितना है, उम्र क्या चाहिए, पद्धति क्या होती है, इसके अलावा महाभियोग जो है, कमेंट चलाओ ना भाई, रुके हुए हैं यार, क्लास चल रही नहीं चल रही है। तो जो महाभियोग, जो इंपीचमेंट जो होता है आपके, उसमें कौन-कौन भाग लेगा, वो सारी बातें मैंने आपको यहाँ पर जो है वो लिखवा दी है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आपके सामने डोनाल्ड ट्रंप की फोटो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, चंद्रयान थर्ड मिशन में उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड 24 से पूछूं आपसे कौन सम्मानित दोस्तों हुआ है, ठीक है। देखिएगा चंद्रयान थर्ड जो आपके पूछे आपसे मिशन में उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड किसको मिला है छापना, यह मिला है इसरो। किसको मिला है सो इसरो जो है इसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। किसको मिला है इसरो दोस्तों, इसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है छापना। अवार्ड का नाम है एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड जो है ये आपके प्राप्त हुआ है, नोट करना है ना। अगर पूछूं आपसे चंद्रयान थर्ड से इसकी बात करूं मैं आपसे छापना, कब लॉन्च हुआ आपके 14 जुलाई को लॉन्च होता है और 23 अगस्त की जो तारीख है आपके इस तारीख को पहुंच गया, ठीक है। कहां पहुंचा? चांद के साउथ पोल। कहां पर? चांद का जो साउथ पोल है वहां लैंड कर गया है। और एल वी एम थर्ड आपके एम फोर जो है इस रॉकेट से लॉन्च किया, ये आपको छापना है, ठीक है। इसे हम बाहुबली कहते हैं ना, L V M third M four rocket जो है जिसको बाहुबली कहते हैं, इससे लॉन्च किया गया है। 14 जुलाई को लॉन्च हुआ और दोस्तों जिस स्थान पर पहुंचा उस स्थान क्या बोलते हैं, उस स्थान को बोलते हैं हम लोग क्या आपके शिव शक्ति पॉइंट। जहां पहुंचा वो स्थान कौन सा है, शिव शक्ति पॉइंट वो स्थान हो गया है। और जिस तारीख को पहुंचा वो तारीख कौन सी है, वो है नेशनल स्पेस डे बनाते हैं इस तारीख को हम राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में बनाते हैं, ठीक है। 2024 में कितने लोगों को दोस्तों आपके देश का हाईएस्ट अवार्ड आपके छापना है इस बार प्राप्त हुआ है? पांच को दोस्तों ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, याद कीजिएगा आपके। एक कौन आपके छापना सो पांच को अवार्ड मिला आपके, कौन कौन है, एम एस स्वामीनाथन जी को अवार्ड प्राप्त हुआ है सो। इसके अलावा छापना किसको मिला है, चौधरी चरण सिंह जो है इनको अवार्ड मिलेगा, नोट करना, चौधरी चरण सिंह को अवार्ड प्राप्त हुआ। इसके अलावा छापना, इसके अलावा आपके पीवी नरसिम्हा राव जो है इनको दोस्तों अवार्ड प्राप्त हुआ, लिखना आपके स्वामीनाथन जी को अवार्ड मिला। इसके अलावा चौधरी चरण सिंह जी को अवार्ड मिला। इसके अलावा पीवी नरसिम्हा राव जी को अवार्ड मिला। इसके अलावा छापना, कोई बात नहीं कमेंट नहीं आ रहे, कोई बात नहीं ना दोस्तों, आपकी क्लास तो चल रही है ना, आप क्लास पे ध्यान दो, कमेंट को जाने दो भाड़ में, ठीक है।
M S Swaminathan, Chaudhary Charan Singh, PV Narasimha Rao दोस्तों तीसरा नाम हो गया है। फोर्थ नाम छापना आपके, फोर्थ नाम कौन सा हो चुका है आपके, सो फोर्थ नाम आपका जो हो चुका है छापना, स्वामीनाथन जी, चरण सिंह जी, पीवी दोस्तों नरसिम्हा राव हो गए आपके थर्ड नाम। फोर्थ नाम लिखिए आप लोग कौन सा है, कर्पूरी ठाकुर। कौन आपके, कर्पूरी ठाकुर साहब हो गए। और सो इसके अलावा छापना आपके एक हमारे जो लाल कृष्ण आडवाणी साहब जो हैं ये हो गए। तो इन पांच को आपके ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है, इन पांच को ये अवार्ड प्राप्त हुआ है। कल मैं आपके सामने जो है भारत रत्न जो हमारे सारे के सारे कल आपको लिखवाऊंगा एक साथ, ठीक है, कल वही शामिल करूंगा ना। असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव अवार्ड किसको मिला सब हाल ही में? ये मिला है भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश है ना, भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश आपके रंजन गोगोई साहब जो है इनको यह अवार्ड प्राप्त हुआ है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे आज की तारीख में बड़ा महत्वपूर्ण नाम दोस्तों रहने वाला है, अरे याद कीजिए आपके सो राम मंदिर जो विवाद हुआ था उस केस के अंदर जो है, इस केस में जो फैसला सुनाने वाले जो न्यायाधीश थे आपके, जो मुख्य न्यायाधीश कौन थे आपके, यही थे रंजन गोगोई साहब, ये आपको छापना है, ठीक है। आगे देखिए, ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2001 से 23 के बीच में सर्वाधिक वृक्ष आवरण में हानि विनाश पूछूं आपसे, लॉस कहां दोस्तों हुआ है आपके। अभी एक रिपोर्ट आई है ग्लोबल फॉरेस्ट रिपोर्ट, कौन सा है, ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट दोस्तों अभी हाल ही में सामने आई है। इसमें दोस्तों कहा गया है कि 2001 के बाद, मतलब कि 2001 से 2023 की बात करूं आपसे, 2000 दोस्तों एक के बाद क्या है आपके दो, अभी दोस्तों हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई है, ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट सामने आई है। इसमें दोस्तों कहा गया है कि दो हज़ार एक से 2023 के बीच आपके जो सो फॉरेस्ट जो कवर है हमारे यहाँ पर उसमें कमी हुई है। कितनी कमी हुई है आपके, 6% की कमी हुई है, मतलब 2.33 मिलियन हेक्टेयर जो है इतने की दोस्तों कमी हुई है, ठीक है। देखिएगा मैंने दोस्तों कहा आपसे 2001 से 23 के बीच में छापना आपके जो सो वृक्ष आवरण जो है, जो वृक्ष कवर है आपके, फॉरेस्ट कवर जो है, इसमें 2.33 मिलियन दोस्तों आपके हेक्टेयर जो है इतने की कमी हुई है, ये आपको छापना है, ठीक है। इतने का विनाश हुआ दोस्तों आपके, और यह कितना आपके, यह कुल वृक्ष कवर का आपके 6% है, ठीक है, कुल वृक्ष कवर का 6% है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो 2001 से 23 के बीच में आपके कितनी कमी हुई है आपके, ये तो आपके सामने जो है वो यूट्यूब की समस्या, यूट्यूब की समस्या चल रही है कुछ है ना शायद, तो छोड़िए कोई बात नहीं, क्लास तो पूरी करते हैं हम। ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट के अनुसार वृक्ष कवर जो है उसमें कितनी आपके 2.33 मिलियन दोस्तों हेक्टेयर जो है इसकी कमी हुई है छापना, और कुल वृक्ष कवर का 6% आपके आपकी कमी हुई है इसमें, ये भी आपको ध्यान है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे सर्वाधिक कमी, तो ये क्लास बाद में देखने वालों के लिए महत्वपूर्ण होगी ना, इसलिए हम आराम से पढ़ते हैं, पूरा क्लास कर लेते हैं, छोड़ते नहीं है। यूट्यूब में कुछ समस्या चल रही है, कोई बात नहीं दोस्तों, आप देख देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे कहा यहाँ पर कि जो ग्लोबल फॉरेस्ट आपके वॉच रिपोर्ट आपके, अगर पूछूं आपसे इसमें, चल तो रही है ना क्लास, इसमें कमी जो हुई है कितनी हुई है, 2.33 मिलियन हेक्टेयर जो है इसकी कमी हुई है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो कमी जो हुई है ना आपके, उस कमी में आपके कितना, उस कमी में केवल 60% कमी तो केवल 5 राज्यों में हुई है, ठीक है। इसमें से आपके 60% कमी जो आपके वो केवल और केवल कितने आपके, केवल और केवल आपके 5 राज्य जो हैं उसमें हुई है। और वो 5 स्टेट कौन कौन से छापना सो, फर्स्ट स्टेट कौन सा हो गया आपके, फर्स्ट नंबर पे स्टेट आपके असम हो गया ना। तो सर्वाधिक कमी कहां पर हुई है, असम में हुई है आपके, सर्वाधिक कमी असम में हुई है छापना। सेकंड स्थान पे कौन आपके सो, मिजोरम सेकंड स्थान पे हो गया छापना, मिजोरम सेकंड स्थान पे हो गया है। ये 5 स्टेट में 60% कमी हुई है ना। आ, असम पहले स्थान पर है, सेकंड स्थान पर सो मिजोरम सेकंड स्थान पर है, थर्ड छापना अरुणाचल प्रदेश जो है वो थर्ड दूसरे स्थान पे हो गया आपके, अरुणाचल प्रदेश थर्ड स्थान पे हो गया है। फोर्थ छापना नागालैंड आपके फोर्थ स्थान पे हो चुका है, और मेघालय आपके पांचवें स्थान पे। सो चिंता की दोस्तों बात यह है कि सारे स्टेट कहां से हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, सारे के सारे कौन से हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया के स्टेट है आपके, असम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, ये टॉप फाइव टॉप फाइव स्टेट जो है हमारे यहाँ पर हैं, जहां पर जो वृक्ष कवर है आपके उसमें सर्वाधिक कमी हुई है, और कुल आपके कुल कुल कमी के आपके 60% कमी आपके इन 5 स्टेट के अंदर हुई है, ठीक है। सवाल पूछ रहा है कि सर्वाधिक वृक्ष आवरण की कमी कहां पर हुई है आपके, वो असम के अंदर हुई है, ऑप्शन नंबर सी आंसर है। बाकी कुल कमी कितनी हुई है आपके, 2.33 मिलियन हेक्टेयर कमी हुई है, क्योंकि कुल दोस्तों वृक्ष आवरण का आपके 6% है, ये आपको छापना है। ग्लोबल फॉरेस्ट रिपोर्ट की ये बात है, ठीक है। अभी दोस्तों पूछूं आपसे, एक रिपोर्ट आती है इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट, कौन सी है, IFSR, याद कीजिए, इसको बोलते हैं हम लोग इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट कहते हैं। और जारी कहां से होती है ये, देहरादून से जारी होती है छापना। और पूछूं आपसे कब होती है, 87 में जारी होती है आपके, और हर 2 साल में क्या है, हर 2 साल में एक बार जारी होती है, ठीक है। तो हर 2 साल में एक बार आती है, पहला क्वेश्चन हो गया है। 87 में स्टार्ट हुई थी आपकी ये, और देहरादून आपके यहां से जारी होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट इसका नाम है, ये अभी हाल ही में जारी हुई है। 75 रिपब्लिक डे परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला अभी हाल ही में, जो हमारा संस्कृति जो मंत्रालय है इसको दोस्तों अभी हाल ही में सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला, ये आपको छापना है, ठीक है। और राज्य में पूछू कौन आपके, राज्य में फर्स्ट आपके ओडिशा स्टेट, ठीक है।
राज्य में फर्स्ट ओडिशा स्टेट है और मिनिस्ट्री में फर्स्ट कौन सा आपके, वो आपके मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है। आप में से कौन ये बताएगा मुझे कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है इसकी थीम क्या है, बताओ आप में से कौन छापने वाला है, इसकी थीम क्या रही है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की, है ना। देखो इसमें पूछूं आपसे, इसमें चीफ गेस्ट कौन था आपके सो, इसमें चीफ गेस्ट हमारे कौन थे, इमैनुएल मैक्रोन। कौन थे? इमैनुएल मैक्रोन साहब थे, जो कि फ्रांस के क्या थे, राष्ट्रपति थे। इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सवाल यह है कि संस्कृति मंत्रालय जो है इसकी थीम क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। 69 फिल्म फेयर अवार्ड 24 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड पूछूं आपसे, किसको प्राप्त दोस्तों हुआ है आपके अभी दोस्तों हाल ही में छापने। देखो यह फिल्म फेयर अवार्ड है, ठीक है, नेशनल अवार्ड नहीं है, फिल्म फेयर अवार्ड है ना। किसको मिला सो, ये मिला है रणबीर कपूर। किसको मिला है? रणबीर कपूर को मिला है। किसके लिए? एनिमल फिल्म के लिए। किसके लिए? एनिमल फिल्म के लिए फिल्म फेयर अवार्ड आपके रणबीर कपूर को प्राप्त हुआ है। और बेस्ट फिल्म का अवार्ड पूछूं आपसे, वो किसको मिला है? ट्वेल्थ फेल। किसको मिला है? ट्वेल्थ फेल जो है इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो लिखिए आपके रणबीर कपूर जी को एनिमल फिल्म के लिए यह अवार्ड प्राप्त हुआ दोस्तों। और मैंने पूछा फिल्म का अवार्ड किसको मिला है? ट्वेल्थ फेल को मिला है। यह अवार्ड फिल्म फेयर अवार्ड है, नेशनल अवार्ड नहीं है, ठीक है। सवाल मैंने पूछा आपसे, हाँ सुन आपके भारत लोकतंत्र की जननी, ये इसकी थीम थी, ठीक है। भारत भारत लोकतंत्र की जननी जो है वो इसकी थीम थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। एम एस स्वामीनाथन अवार्ड पूछूं आपसे किसको मिला है? ये मिला है बी आर कंबोज। किसको मिला है? बी आर कंबोज साहब जो आपके, जो कि चांसलर हैं आपके, इनको ये अवार्ड मिला है। कौन सा? स्वामीनाथन अवार्ड जो इनको प्राप्त हुआ है बी आर कंबोज को। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, केंद्र सरकार ने बागवानी किसानों को सब्सिडी देने के लिए सो कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है अभी हाल ही में लॉन्च किया है, ठीक है। देखिए अभी दोस्तों हाल ही में आपके सीडीपी सुरक्षा, कौन सा है? सीडीपी सुरक्षा जो है आपके यह प्लेटफॉर्म लॉन्च हुआ, ठीक है। सीडीपी की फुल फॉर्म क्या आपके, इसकी फुल फॉर्म है क्लस्टर डेवलपमेंट। क्या है? क्लस्टर डेवलपमेंट छापना, क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है इसकी फुल फॉर्म है। क्या है लिखिएगा, सीडीपी की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसकी फुल फॉर्म है। अभी दोस्तों हाल ही में आपके सीडीपी सुरक्षा नाम से आपके एक आपके एक डिजिटल मंच बोल दीजिए आप लोग, आपके एक ऑनलाइन मंच जो है वो स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ये दोस्तों आपके ये क्या आपके यह डिजिटल क्या है, डिजिटल आपके डिजिटल पेमेंट आपके मंच है, डिजिटल पेमेंट आपके मंच है। कौन सा? सीडीपी सुरक्षा दोस्तों आपके। इसके तहत दोस्तों जो बागवानी जो किसान होंगे, जो बागवानी जो किसान होने वाले हैं, उनके दोस्तों सीधे अकाउंट में आपके अकाउंट में जो है आपके अकाउंट में सब्सिडी ट्रांसफर की जाएगी, ये आपको छापना है, ठीक है। सब्सिडी मतलब जो सहायता मिलने वाली है वो ट्रांसफर होने वाली सीधा, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो सीडीपी सुरक्षा पूछूं आपसे, पहली बात दोस्तों आपके यह जो सीडीपी सुरक्षा प्रोग्राम जो स्टार्ट हुआ है या जो मंच जो स्टार्ट हुआ है, ये आपके ऑनलाइन पेमेंट मंच है। सीडीपी की फुल फॉर्म क्या है, वो है आपके क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसकी फुल फॉर्म है। और बागवानी जो किसान होते हैं, जो हॉर्टिकल्चर वाले जो किसान होते हैं, उनके लिए दोस्तों अकाउंट में सीधा आपके सब्सिडी ट्रांसफर करने के लिए जो है हमने इसको स्टार्ट किया है, ठीक है। इसके लिए दोस्तों आपके कुछ आपके बैंक से हमने एग्रीमेंट किया आपके, और बैंक कौन से होंगे, एक तो बैंक होगा एचडीएफसी बैंक, कौन सा तो आपके, एक तो बैंक होने वाला एचडीएफसी बैंक, एक होगा आपके आईसीआईसीआई बैंक आपके, एक होगा बैंक ऑफ बड़ौदा और एक होने वाला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ये चार बैंक के साथ में इसके लिए एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहां पर एचडीएफसी बैंक आपके सामने, याद कीजिए लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप में ब्रांच खोलने वाला पहला प्राइवेट बैंक कौन सा है, वो है आपका एचडीएफसी बैंक, ठीक है। लक्षद्वीप की जो राजधानी कवरत्ती है वहां पर, वहां पर आपके ब्रांच खोलने वाला पहला प्राइवेट बैंक कौन सा है, एचडीएफसी बैंक है, ये आपको नोट करना है, ठीक है। और यहां दोस्तों कौन सा आपके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया छापना पूछूं आपसे, इलेक्टोरल्स बॉन्ड पूछे आपसे, ये कहां जमा थे आपके, ये यहां पर जमा थे छापना। चुनावी बॉन्ड जारी करने वाला बैंक कौन सा था, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया था, अब तो बंद हो गए, ठीक है। देखिए यहां पर क्वेश्चन हो गया है, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया है, CDP security option number B correct answer है। ये दोस्तों लॉन्च हुआ है आपकी सीडीपी सुरक्षा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर है। सीडीपी सुरक्षा बागवानी कर रहे किसानों के लिए अब आसान होगा सब्सिडी लेना, ये आपके सामने क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों यहां पर एक सवाल और पूछ सकता है आपसे, देखो बागवानी जो है इसको क्या बोलते हैं हम छापना, इसके अलावा दोस्तों जो अंगूर की जो खेती है इसे क्या बोलते हैं, जो केंचुआ जो होता है, जो अर्थवॉर्म होता है उसकी जो खेती होती है इसे हम क्या बोलते हैं छापना। इसके अलावा दोस्तों आपके रेशम कीट पालन जो है इसे हम क्या बोलते हैं, इसके अलावा छापना आपके मछली पालन जो है क्या बोलते हैं इसको, इसके अलावा मधुमक्खी जो पालन है आपके इसे हम क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बागवानी कल्चर की बात करूं आपसे, बागवानी का मतलब हो गया हॉर्टिकल्चर, क्या हो गया सो हॉर्टिकल्चर आपके बागवानी हो गया, ठीक है। अंगूर पूछूं आपसे, लेकिन वीटी कल्चर जो आपके अंगूर हो गया, ठीक है, वीटी कल्चर अंगूर हो गया। केंचुआ पूछूं आपसे, बर्मी कल्चर केंचुआ हो गया, ठीक है, वर्मी कल्चर केंचुआ हो गया आपके। रेशम कीट पालन पूछूं आपसे, लिखना आपके ये सेरी कल्चर हो गया ना, सेरी कल्चर रेशम कीट पालन हो गया है। मछली पालन छापना आपके पीसी कल्चर जो है मछली पालन दोस्तों हो गया आपके। इसके अलावा मधुमक्खी पालन छापना दोस्तों आपके कौन सा हो गया है, एपी कल्चर जो है मधुमक्खी पालन हो गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारे कल्चर्स आपके लिए महत्वपूर्ण है।
Horticulture, viticulture, vermiculture, sericulture, pisciculture, apiculture, ये आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। 2024 में पूछूं आपसे कितने लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड प्राप्त हुआ है, महत्वपूर्ण सवाल है। पांच को दोस्तों अभी हाल ही में ये अवार्ड प्राप्त हुआ है। एक का नाम छापना पद्मा सुब्रमण्यम जो है एक का नाम है, जो कि भरतनाट्यम डांस की फेमस कलाकार है, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सेकंड नाम कौन सा आपके, सेकंड नाम पूछूं आपसे वजंती माला सेकंड नाम हो गया, ये भी आपको छापना है, ठीक है। थर्ड नाम पूछूं आपसे, थर्ड नाम वजंती माला नहीं आपके, लेकिन सो सेकंड नाम आप लिखिए यहाँ पर, सेकंड नाम लिखिए आप यहाँ पर, वो लिखिए चिरंजीवी, मेगा स्टार चिरंजीवी जो है सेकंड नाम आपके सामने, साउथ के मेगा स्टार चिरंजीवी उनको मिला है, ठीक है। थर्ड नाम छापना वेंकैया नायडू जी आपके, जो कि भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुके हैं, थर्ड नाम आपके सामने। फोर्थ नाम कौन सा हो गया, फोर्थ नाम छापिए दोस्तों आपके, फोर्थ नाम पद्मा सुब्रमण्यम, चिरंजीवी, वेंकैया नायडू। यूट्यूब की कोई प्रॉब्लम होगी छोड़िए उसको, प्रॉब्लम को, उस पर ध्यान मत दीजिए, आप कंटेंट पे ध्यान दीजिए ना। यूट्यूब की समस्या है, समस्या है यूट्यूब के अंदर, अब उसमें मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, तो मेरा काम पढ़ाने का, वो पढ़ाने का काम मैं पूरा करने वाला हूँ, बाकी छोड़ो ना, साइड में रखो सारी प्रॉब्लम को, आप तो कंटेंट को सुनते जाओ ना। पद्मा सुब्रमण्यम, चिरंजीवी, वेंकैया नायडू और फोर्थ नाम छापना आपके, फोर्थ नाम कौन सा हो गया आपके, फोर्थ नाम हो गया है सुलभ शौचालय वाले विंदेश्वर पाठक जो है, इनका नाम फोर्थ है। मरणोपरांत पाने वाले एक है, ठीक है। पूछे आपसे मरणोपरांत पाने वाले कितने आपके, वो केवल एक जो है मरणोपरांत पाने वाले, ठीक है। तो मरणोपरांत पाने वाले एकमात्र कौन आपके, वो हैं कौन आपके, विंदेश्वर पाठक आपके मरणोपरांत पाने वाले, इनका नाम भी आपको छापना है, ठीक है। आगे बढ़िएगा, 66 पूछूं आपसे, ग्रैमी अवार्ड 24 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक दोस्तों, इसका जो एल्बम का अवार्ड किसको प्राप्त हुआ? देखो देखो पहली बात तो बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड ग्रैमी अवार्ड किसको मिला सो आपके शंकर महादेवन, किसको मिला है? शंकर महादेवन को मिला है। और सो आपको याद है क्या किस आपके पूछूं आपसे जो ग्लोबल म्यूजिक अवार्ड पूछूं आपसे किसके लिए सो अवार्ड मिला छापना, तो कौन बताएगा आप में से किसके लिए अवार्ड मिला है? शंकर महादेवन जी को अवार्ड प्राप्त हुआ है ये वाला ग्रैमी अवार्ड अभी हाल ही में। आपको मुझे बताना है कि ये अवार्ड जो मिला है ग्रैमी अवार्ड आपके, वो किसको, शंकर महादेवन जी को किस चीज के लिए अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। आगे देखिए, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार पूछूं आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में किसको प्राप्त हुआ है छापना। सो अभी दोस्तों हाल ही पूछूं आपसे, देखो पहली बात तारीख कौन सी आपके, तारीख है आपके 23 जनवरी की तारीख, ठीक है। इस दिन हम क्या बनाते हैं, पराक्रम दिवस मनाते हैं, ठीक है। जो 60 दोस्तों आपके 60 आपके जो एयरलिफ्ट आपके जो सर्विस जो है उसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। 60 जो एयरलिफ्ट सर्विस है आपके उसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, सुभाष चंद्र बोस वाला अवार्ड जो है वो प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मैंने कहा आपसे बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक का अवार्ड शंकर महादेवन जी को मिला है। हाँ वैजयंती माला लिख लो ना, मैंने छोड़ दिया क्या दोस्तों आपके, लिख लो ना, उनका नाम भी लिख लो।
वैजयंती माला जी का नाम भी लिखना है ना, पांच आपके नाम है, ये भी लिखना, ठीक है। मैंने पूछा आपसे ये वाला जो अवार्ड आपके वो किसके लिए दोस्तों अवार्ड मिला छापना, तुमने कोई चेंज किया सिस्टम आपके इसमें?
लाइक ही नहीं हो रहा है, नहीं है, लाइक ही नहीं हो रहा।
अपने में समस्या है, सबके में समस्या है, हैं?
मैंने कौन सा लाइक कर रहा हूँ तब तक नहीं है।
चलिए देखिएगा, मैंने पूछा आपसे ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड इनको प्राप्त हुआ है और, और मैंने कहा शंकर महादेवन जी को अवार्ड प्राप्त हुआ है। आपको बताना है कि ये अवार्ड जो है किसके लिए मिला है, ठीक है। ये अवार्ड किसके लिए अवार्ड प्राप्त हुआ ये आपको बताना है। एक का भी आंसर नहीं आ रहा है। जिनके कमेंट हो रहे हैं वो तो कमेंट छापो, जिनके कमेंट हो रहे हैं वो कमेंट तो छाप दो फटाक से कि ये अवार्ड किसके लिए प्राप्त हुआ है इनको अभी हाल ही में, ठीक है। बाकी आगे देखिएगा, हाल ही में एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप अवार्ड पूछूं आपसे। देखिए एशिया, एशिया, एशियन बैडमिंटन क्या है, Asian badminton, badminton championship award जो है, चैंपियनशिप अवार्ड छापना, चैंपियनशिप 24 जो है ये अभी दोस्तों हाल ही में होती है। कहां पर होती है? यह है चीन के अंदर। कहां पर आपको सुनो, चीन जो है यहां पर ये अभी हाल ही में होती है, ठीक है। तो चीन, चीन के अंदर आपके, चीन के अंदर बैंड के लिए मिला है। बैंड का नाम क्या है? बैंड के लिए तो मिला है, बैंड का नाम क्या है, ठीक है। चीन के अंदर निंगबो, कहां पर? चीन के अंदर जो निंगबो स्थान यहाँ पर होती है, ठीक है। अगर पूछूं दोस्तों आपसे यहाँ पर कि इसमें मेल वाला अवार्ड जीतने वाला कौन आपके, पुरुष वाला अवार्ड जीतने वाला कौन है? जोनाथन क्रिस्टी जो है आपके, ये पुरुष का अवार्ड जीत चुका है। और कहाँ का रहने वाला है? जो इंडोनेशिया है यहाँ का रहने वाला है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्रिस्टी साहब जीत चुके हैं ना। और पूछूं आपसे फीमेल वाला जो अवार्ड छापना सो, फीमेल वाला अवार्ड किसको मिला सो, यह है चीन की, कहाँ की? चीन की आपके महिला जिसका नाम वांग झी, इसका नाम है छापना, इसको यह अवार्ड प्राप्त हुआ है। और यह जो ए, जो, जो कंपटीशन चैंपियनशिप है वो 41वें नंबर की है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन मैंने कहा आपसे, चीन का निंगवो, चीन का जो आपके निंगवो है आपके, इसको लिए अवार्ड मिला है, पहली बात तो। सेकंड, आपके चीन का निंगमो के अंदर ये आपके चैंपियनशिप हुई है, आ, शक्ति बैंड के लिए मिला है, किसके लिए? शक्ति बैंड के लिए मिला है, छापना, शक्ति बैंड के लिए अवार्ड मिला है। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल था। अब एक का आंसर है शक्ति बैंड आंसर आया है, शक्ति बैंड के लिए अवार्ड मिला है, ठीक है। आगे देखिए, है ना, तो मैंने कहा आपसे चीन, चीन के अंदर निंगमो के अंदर प्रतियोगिता हुई है, मेल में जोनाथन क्रिस्टी हो गया है इंडोनेशिया के आपके, फीमेल में खुद चीन की आपके वांगजी हो चुकी है, 41 नंबर की छापना। सवाल पूछ रहा है यहाँ पर पुरुष वाला पूछ रहा है, तो पुरुष वाला आपके जोनाथन क्रिस्टी ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर, ठीक है। देखो बैडमिंटन की दोस्तों बात आती है तो इसमें आपको 3-4 क्वेश्चन छापने हैं। एक तो उबेर कप, एक थॉमस कप, किसके हो गए? बैडमिंटन कप आपके उबेर कप हो गया, थॉमस कप हो गया, ठीक है। एक सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी का नाम छापना, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। और लिख लीजिएगा यहाँ पर, लिख लीजिएगा आपके अभी हाल ही में इनको मेजर ध्यानचंद, कौन सा? मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो है प्राप्त हुआ है, जो कि भारत का खेल के अंदर हाईएस्ट अवार्ड है, ठीक है। आगे बढ़िएगा, जोनाथन क्रिस्टी की फोटो आपके सामने, इंडोनेशिया के अंदर रहने वाले हैं, ये आपके विजेता बने, ठीक है। 96 ऑस्कर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ दोस्तों अभिनेता का अवार्ड आपके किसको प्राप्त हुआ है? किलियन मर्फी। लिखना महत्वपूर्ण नाम है, शायद आप लोग भूल गए होंगे इस नाम को, किलियन मर्फी। मैंने आपको रिवाइज करा दी वापस, ठीक है। तो किलियन मर्फी साहब को अभी हाल ही में बेस्ट एक्टर का अवार्ड प्राप्त हुआ है। अगर आपसे पूछूं आपसे यहां पर कि बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला है, वो मिला है ओपनहाइमर। किसको मिला है? जो ओपनहाइमर फिल्म है आपके, इसको दोस्तों अवार्ड प्राप्त हुआ है। और इस फिल्म के कौन आपके डायरेक्टर, कौन आपके क्रिस्टोफर नोलन साहब जो है वो डायरेक्टर हैं, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो किलियन मर्फी साहब को यह अवार्ड प्राप्त हुआ है। इस फिल्म के अंदर इन्होंने आपकी एक्टिंग की थी आपके ओपनहाइमर के अंदर, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर अवार्ड जो है प्राप्त हुआ है किलियन मर्फी को, ठीक है। लाइफ इरिक्शन आपसे पूछूं आपसे अवार्ड किसको मिला सभी हाल ही में, देखो लाइफ इरिक्शन अवार्ड किसको मिला है, ये इसरो को प्राप्त हुआ है अभी हाल ही में, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो इसरो का अवार्ड किसको, लाइफ इरेक्शन अवार्ड जो है इसरो को प्राप्त हुआ है। हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पूछूं आपसे, अभी दोस्तों किसको मिला आपके संजीव जी को छापना, हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। और मुझे पहचानो किसके लिए मिला है, मुझे पहचानो के लिए अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो मुझे पहचानो के लिए अवार्ड आपके संजीव जी को प्राप्त हुआ है, छापना। ध्यान रखना दोस्तों, समस्याओं का आना केवल पार्ट ऑफ लाइफ है, इन समस्याओं से लड़कर इनकी खोपड़ी में छेद करना ये आर्ट ऑफ लाइफ है, ठीक है। कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, हाल ही में 500 टी ट्वेंटी छक्के लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बनने की उपलब्धि दोस्तों अभी हाल ही में किसने हासिल की है छापना, वो आपके रोहित शर्मा। कौन है? हिटमैन जो रोहित शर्मा दोस्तों आपके, इनके छक्के हो चुके हैं कितना आपके 500 छक्के लगा चुके हैं आपके छापना, ठीक है। और 500 छक्का कहाँ लगाया आपके, जो चेन्नई सीएसके टीम है आपके, इसके विरुद्ध वानखेड़े स्टेडियम जो है यहां पर लगाया, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो अगर पूछूं आपसे 500 छक्के लगाने वाले टी ट्वेंटी के अंदर पहले भारतीय कौन आपके, पहले भारतीय जो है वो रोहित शर्मा हो चुके हैं, ठीक है। और उस वक्त पूछूं आपसे, अगर यहां पर पूछ ले आपसे कि भाई पूरे वर्ल्ड में पूछूं आपसे, पूरे वर्ल्ड में सर्वाधिक छक्के किसके नाम है आपके, वो है क्रिस गेल। किसके नाम आपके सो क्रिस गेल के नाम है। इनके नाम दोस्तों आपके 1000 से अधिक छक्के नाम है इसके, ठीक है। क्रिस गेल के नाम आपके छापना। सर्वाधिक छक्के पूरे वर्ल्ड में किसके नाम है, क्रिस गेल के नाम दोस्तों आपके 1056 छक्के, कितने, 1056 छक्के इसके नाम है। और सो लिखना आपके इसकी एक आपके बुक कौन सी है, सिक्स मशीन जो है इसकी बुक का नाम है, ठीक है। सिक्स मशीन इसकी बुक का नाम है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। सर्वाधिक छक्के इसके नाम है और सिक्स मशीन बुक का नाम है, छाप लेना। और अभी रोहित शर्मा आपके भारत की ओर से पहले स्थान पर आ चुके हैं, option number D correct answer, ठीक है। अगर पूछूं आपसे सर्वाधिक सेंचुरी की बात करें आपसे छापना, सेंचुरी में कौन पहले स्थान पर है? वो है विराट कोहली। कौन है? चीकू भाई साहब पहले स्थान पर, ठीक है। पूछूं आपसे रन के मामले में फर्स्ट भारतीय कौन आपके, वो आपके छापना, वो भी विराट कोहली, 12,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी, ठीक है। पूछे आपसे विकेट कीपर पूछूं आपसे 300 से अधिक विकेट लेने वाले कौन आपके, वो हैं धोनी भाई साहब जो है वो पहले स्थान पे, ठीक है। सर्वोच्च स्कोर पूछूं आपसे कौन सा बन चुका आपके आईपीएल का छापना आपके, वो सनराइजर के नाम हो चुका है, हैदराबाद के नाम हो चुका है छापना, और आरसीबी के विरुद्ध बनाया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारे नए रिकॉर्ड अभी हाल ही में जो बने आईपीएल के अंदर, ये आपको नोट करना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों 500 हिटमैन के 5 छक्के पूरे हो चुके हैं, फोटो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। बुकर अवार्ड 23 में दोस्तों पूछूं आपसे सम्मानित होने वाले कौन है? पॉल लिंच भाई साहब सम्मानित होने वाले हैं, और ये आयरलैंड, कहाँ के? आयरलैंड के रहने वाले पॉल लिंच, इनका नाम आपको ध्यान रखना है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पूछूं आपसे नोबेल पुरस्कार किसको प्राप्त हुआ छापना सो, अरे इकोनॉमिक्स अर्थ गोल है किसको? क्लाउडिया गोल्डिन, किसको? क्लाउडिया गोल्डिन जो है आपके, क्लाउडिया गोल्डिन जो है इनको अवार्ड मिला है कौन सा? इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ठीक है। नोबेल शांति पुरस्कार पूछूं आपसे सम्मानित कौन हुए छापना, अरे शांति किसको? नरगेसी जो मोहम्मदी है, नरगेसी मोहम्मदी को ईरान में, कहां पर? ईरान में शांति चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो नोबेल शांति पुरस्कार नरगेसी मोहम्मदी को मिला, ईरान के अंदर है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। हाल ही में विजडन ने दोस्तों किसे दुनिया की अग्रणी महिला आपके मतलब शीर्ष महिला के रूप में माना है छापना सो, देखो सो विजडन आपके बहुत फेमस है, आपके पत्रिका है जो कि आपके क्रिकेट की बात करती है आपके सो, और ये छापना अभी दोस्तों हाल ही में इसने आपके दुनिया की वर्ल्ड की दोस्तों आपके टॉप है ना, दुनिया की अग्रणी पूछूं आपसे, देखो महिला पूछे आपसे कौन आपके महिला क्रिकेटर कौन है छापना, वो कौन, वो कौन बन चुकी हैं आपके, वो बन चुकी हैं नेट साइबर ब्रंट। कौन बन चुकी है? नेट साइबर ब्रंट बन चुकी हैं, और यह इंग्लैंड की क्या है, इंग्लैंड की पहली महिला है, ठीक है। इंग्लैंड की ये पहली महिला खिलाड़ी है जिनको दोस्तों इस बार अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो नेट साइबर ब्रंट जो है वो महिला क्रिकेटर बन चुकी हैं आपके वर्ल्ड की टॉप मोस्ट सीट्स पर है विजडन के अनुसार, ये आपको छापना है, ठीक है, अपने प्रदर्शन के लिए आपके चुना गया है ना। सेकंड स्थान पूछूं आपसे, पुरुष में कौन टॉप पर आपके सुनो, पुरुष में बात करें आपसे भाई, पुरुष जो है आपके इसमें दोस्तों कौन आपके अग्रणी छापना, देखो महिला में आपके नेट साइबर ब्रंट आपके महिला में हमारी टॉप पर नेट साइबर ब्रंट हो गई। पुरुष में कौन आपके पैट कमिंस जो है, पैट कमीन जो है ना, पैट कमीन छापना, ये पुरुष में टॉप पर है। कहाँ का सो ऑस्ट्रेलिया टीम का कप्तान था। याद कीजिए आपके वर्ल्ड कप जो जिताया था इसने आपके, जो जिताने वाला कप्तान था वो कौन था? पैट कमिंस था। ऑस्ट्रेलिया टीम कप्तान है। ये आपके पुरुष के अंदर टॉप पर है ना, महिला में टॉप पर नेट साइबर ब्रंट हो गया है, पुरुष में टॉप पर पैट कमिंस हो गया अच्छा अपना। और पूछो दोस्तों आपसे लिखना, अगर पूछे आपसे विजडन ट्रॉफी किसको मिली आपके, मतलब कि यह टेस्ट में, किसमें, टेस्ट में टॉप पर कौन रहा छापना, वो है आपके ट्रेविस हेड। कौन है? ट्रेविस हेड जो है आपके वो रहा दोस्तों। और ये खिलाड़ी कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का खिलाड़ी है ट्रेविस हेड, ये भी आपको छापना है। तो मैंने कहा विजडम ट्रॉफी किसको प्राप्त हुई है? ट्रेविस हेड। नोट करना, विजडम ट्रॉफी ट्रेविस हेड को मिली है ना। पुरुष में अग्रणी कौन है? पैट कमिंस है, ठीक है। महिलाओं में अग्रणी कौन है आपके? नेट साइबर ब्रंट है, ये इंग्लैंड की रहने वाली और वो दोनों कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं। ये आपको छापना है। तीनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके। Nat Sciver Brunt option number एक करेक्ट आंसर हो गया है, ये महिलाओं में टॉप पर, ठीक है, महिलाओं में टॉप पर है ना। आगे देखिएगा फोटो आपके सामने यहाँ पर जो है नेट साइबर ब्रंट आपके दोस्तों नाम जो है यहाँ पर आपके सामने। तेईस में प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार पूछो किसको मिला अभी हाल ही में? पीएम मोदी जी को अवार्ड प्राप्त हुआ है, नोट करना, ठीक है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार पूछूं आपसे, साहित्य में नाफस मेरी जान जॉन फोसे, किसको? जॉन फोसे जो आयरलैंड, जॉन फोसे जो नॉर्वे के रहने वाले, इनको आपके साहित्य लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके तेईस में उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाले कौन आपके? जॉर्जी गोस्पिडनोव। कौन है? जॉर्जी गोस्पिडनोव भाई साहब जो है आपके छापना, जॉर्जी गोस्पिडनोव जो है टाइम शेल्टर उपन्यास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार प्राप्त हुआ। दादा साहब फाल्के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला है? वहीदा रहमान। किसको मिला है? वहीदा रहमान जी को अवार्ड मिला है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इनको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है ना। बांग्लादेश के ढाका में टैगोर और विक्टोरिया ओकाम्पो का आयोजन हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी दोस्तों रामनवमी के उपलक्ष्य में माना कि यूट्यूब में कोई समस्या हो चुकी है, मुझे नहीं पता क्या हुआ है, पर जो भी हुआ है छोड़िएगा। और अगर ये क्लास आप तक पहुंच रही है तो रामनवमी के उपलक्ष्य में आप सभी के लिए दो दिन के लिए, क्या दो दिन के लिए जो है मतलब कि 17 और 18 अप्रैल जो है इस तारीख के लिए जो है आपको स्पेशल ऑफर प्राप्त किया जा रहा है, इसमें 40% जो है अतिरिक्त डिस्काउंट आपको मिलने वाला है। आपको ये कूपन कोड यूज करना है, उत्कर्ष ऐप के अंदर जो भी कोर्स लेना चाहो वो ले लीजिएगा आप लोग। कूपन कोड यूज कीजिए, श्री राम नाम से आएगा, S H R I R A M, Shri Ram नाम से कूपन कोड यूज करना है, आपको 40% डिस्काउंट जो है उपलब्ध होने वाला है उत्कर्ष ऐप के सभी कोर्सेज के ऊपर, ठीक है। और ऑफर केवल दो दिन के लिए, 17 तारीख के लिए और 18 अप्रैल के लिए ऑफर है, ये आपके लिए सूचना है। लाइक नहीं हो रहा कोई बात नहीं, मैं तो बोलता ही नहीं लाइक कर दो शेयर कर दो, कभी बोलता हूँ बताऊँ, लाइक नहीं हो रहा कोई बात नहीं, यूट्यूब की कोई समस्या होगी यार, समस्या तो इंसान में होती है, यूट्यूब तो छोड़ो आप ना, तो छोड़ो उस बात को, क्लास तो पहुंच रही है ना आप तक, वही बड़ी बात है ना। सेवनटीन एटीन अप्रैल को ये ऑफर रहने वाला, दो दिन ऑफर रहेगा। श्री राम कूपन कोड यूज करना, आपको फोर्टी परसेंट डिस्काउंट आपको मिलने वाला है, ये आपके लिए सूचना है, ठीक है। रामनवमी के उपलक्ष्य में आज और कल ये ऑफर मिलने वाला है। प्रयागराज के अंदर सेमिनार होने वाला है, मैंने पहले ही कहा अट्ठाईस तारीख को मैं जो है खुद प्रयागराज रहने वाला हूं, आपके बीच में दो सेमिनार होने वाले हैं, अट्ठाईस तारीख को होंगे, सुबह नौ बजे होगा और चार बजे होने वाला है। ये क्यूआर कोड यहाँ पर दिया गया है, ऊपर लिंक जो है लगा दिया जाएगा आपके सामने, क्यूआर कोड स्कैन करना, अपना फॉर्म भर देना, जो भी स्लॉट चाहिए आपको सुबह नौ बजे वाला या चार बजे वाला स्लॉट बुक कर लेना। और अगर कोई स्लॉट बुक आ जाए तो मतलब समझना कि वहां पर रजिस्ट्रेशन पूरे हो चुके हैं, ठीक है। अगर हो जाए तो मान लेना वहां पर हो गया, वरना अगर दोनों स्लॉट खाली मिल जाए आपको तो मतलब अभी यहाँ पर चालू है रजिस्ट्रेशन आपके लिए। प्रयागराज के अंदर मैं आ रहा हूँ, संगम के अंदर मुलाकात आपसे होने वाली है सुबह नौ बजे और शाम को चार बजे, ठीक है। शाम वाली क्लास आपकी होगी, है ना। आइए सोलह अप्रैल की बात करते हैं। देखो मैंने कहा आपसे बाईस अप्रैल की तारीख नोट करना, बाईस अप्रैल की तारीख जो है एक आपके लिए ऐतिहासिक क्लास है ना, ऐतिहासिक क्लास शुरू होने जा रही है बाईस अप्रैल को। और इस क्लास का नाम जो है, इस क्लास का नाम जो है, इसमें एक सीरीज एपिसोड शुरू होने जा रहा है और यह एपिसोड का नाम जो है मैं अपने बच्चे के नाम पे रखूंगा। तो बाईस तारीख को जो क्लास आपकी आएगी उसका भी नाम मैं कल आपको बताऊंगा क्या नाम होने वाला है। और ऐतिहासिक क्लास आपके लिए होने वाली है बाईस अप्रैल की तारीख को मॉर्निंग में सुबह छः बजे आपके जो क्लास स्टार्ट होगी आपके, वो आपके एग्जाम के लिए रामबाण साबित होगी, ठीक है। चलिएगा रिवाइज करते हैं। न्यूज वीक में कौन आ चुके हैं आपके? Modi ji, option number D answer हो गया है। और प्लास्टिक ओवरशूट डे पूछूं आपसे, प्लास्टिक कचरे में पूछे आपसे, दूसरा स्थान भारत का हो गया है। इसके अलावा ट्यूरिंग अवार्ड किसको मिला छापना है, किसको मिला अभी हाल ही में? एवी आपके विटरसन को मिला है, ऑप्शन नंबर सी है। वर्ल्ड आपके आर्ट्स अवार्ड किसको मिला है छापना भी हाल ही में? फिफ्टीन अप्रैल को आपकी ये अवार्ड दिया, आ, दिवस मनाया गया है। संस्करण नाइफ पूछूं आपसे किसका है? Salman Rushdie, option number D हो गया है। राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी के हेड कौन बने अभी हाल ही में? अनिरुद्ध बोस बने, ऑप्शन नंबर सी है। लोंगटे यूलो त्योहार कहाँ आपके छापना? Arunachal Pradesh, option number B answer हो गया है। बारहवीं बार राष्ट्रीय महिला कैरम पूछूं आपसे, रश्मि कुमारी, ऑप्शन नंबर एक है। आईपीएल इतिहास पूछे आपसे, सर्वोच्च टीम स्कोर किसका हो चुका है? सनराइजर, ऑप्शन नंबर एक बी आंसर है। नेपाल यूपीआई एचएन पोखरा पूछे आपसे, फोन पे, ऑप्शन नंबर एक आंसर हो गया है। हंगरी के नया राष्ट्रपति कौन आपके? Tamas Sulyok, option number B answer हो गया है। बाकी सवाल आपके सामने यहाँ पर, क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर, मैगजीन यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। ऊपर दिखा ना, ये भेदभाव क्या हो गया, भेदभाव दिखा।
और ऊपर दिखा, हाँ भाड़ में जा। तो कुछ लोगों के कमेंट्स नहीं आए, कुछ का चैनल अनसब्सक्राइब हो गया अपने आप ही, है ना, कुछ को वापस लाइव में नहीं जोड़ा गया है। वो सब ये गलती यूट्यूब की है, मेरी गलती नहीं है। पर अगर मेरी क्लास आप तक पहुंची हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, क्लास पहुंची और नहीं पहुंची ज़रूर बताना मुझे, ऐसा ना हो आपका नुकसान हो जाए। अगर कमेंट बॉक्स में मुझे लगेगा कि क्लास नहीं पहुंची है, अगर ऐसा लगा मुझे तो मैं इस क्लास को दोबारा डलवा दूंगा, है ना। पर मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स के अंदर क्लास पूरी पहुंची या नहीं पहुंची, है ना, क्लास पूरी पहुंची या नहीं पहुंची वो कमेंट बॉक्स में आपको मुझे बताना है, ठीक है। ये काम आपको करना है। मुझे नहीं पता क्लास पहुंच रही या नहीं पहुंच रही आप तक जो है, इस बात का मुझे कोई अंदाज़ा नहीं है। अगर पहुंच रही है तो अच्छी बात है, नहीं पहुंच रही है तो कमेंट बॉक्स में बताना मुझे कि गुरुजी यहाँ से क्लास नहीं पहुंची है, यहाँ दिक्कत आई थी क्लास के अंदर, जिससे मैं आपको पूरी क्लास उपलब्ध करा पाऊँ, ठीक है। चलिए ऑल द बेस्ट. बाकी मैंने आपकी सुन ली है, जो आपकी डिमांड थी पूरी करने जा रहा हूँ। सोमवार से क्लास वो आपके सामने आने वाली है, ऐतिहासिक क्लास जिसकी मैं बात कर रहा था कि एक class GK GS current affairs तीनों का निपटारा उस एक क्लास में आने वाला है। चलिए ऑल द बेस्ट, आप सभी को खुश रहना, ध्यान रखना अपना। ऑल द बेस्ट. क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर करना, लाइक तो शायद नहीं हो पा रहा है ना, अगर लाइक हो पाए तो लाइक कर देना, वरना कमेंट जरूर करना आज। जय हिंद, थैंक यू.
मुश्किल नहीं कुछ भी इस दुनिया में, तू जरा कोशिश तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा हिम्मत तो कर। अपने सपनों को उड़ान देने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए उत्कर्ष चैनल को।